High performance entrepreneur. अगर आप अपने बिज़नेस में बढ़ोतरी चाहते हैं तो आपको सोचने और काम करने की क्षमता में बढ़ोतरी करनी होगी। जिस तरह यूथ में अब स्टार्टअप की होड़ लगी है, लोगों का रुझान बिज़नेस की तरफ़ बढ़ता जा रहा है। वाकई ये अच्छे संकेत हैं, लेकिन ज़रूरी है कि देश के यूथ को एक सही डायरेक्शन दिया जाना। प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि हमारा देश सबसे ज़्यादा युवाओं वाला देश है। अगर युवाओं को सही दिशा मिल जाए तो भारत असीम आर्थिक प्रगति कर सकता है। लेकिन नए एंटरप्रेन्योर्स को सही ट्रेनिंग, सही गाइडेंस मिलना भी बहुत ज़रूरी है, तभी वे लो परफॉर्मेंस से हाई परफॉर्मेंस एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि देश के सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर नए एंटरप्रेन्योर को गाइड करें, उन्हें बिज़नेस से रिलेटेड टिप्स दें और उनके मेंटोर बने। ऐसे ही एक लीडर हैं सुब्रतो बागची, जिनकी लिखी हुई बुक हाई परफॉर्मेंस एंटरप्रेन्योर की समरी आपको बताने वाले हैं। सुब्रतो बागची का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन में उड़ीसा के पटनागढ़ इलाके में हुआ था। सुब्रतो बागची भारत की सक्सेसफुल कंपनियों में से एक माइंड ट्री लिमिटेड के सीईओ और चेयरमैन हैं। साल 2006 में बिज़नेस टुडे मैगजीन ने उन्हें भारतीय इंडस्ट्री के टॉप 15 इन्फ्लुएंसर में शामिल किया। इसके साथ ही ये the professional, go kiss the world और द प्रोफेशनल कॉम्पेनियन जैसे बेस्ट सेलर बुक के भी ऑथर हैं। हाई परफॉर्मेंस एंटरप्रेन्योर बुक में ऑथर ने अपने सक्सेसफुल बिज़नेस एक्सपीरियंस को शेयर किया है। अगर आप एक नए बिजनेसमैन या एंटरप्रेन्योर हैं तो ये बुक समरी मदद करेगी। जैसे नंबर एक, जब आप एंटरप्राइज लॉन्च करने के लिए तैयार हो जाएँ तो इसका डिसीज़न कैसे लें? दो, बेस्ट टीम बनाने के लिए लोगों का सिलेक्शन कैसे करें? तीन, कंपनी के गोल और इसकी वैल्यू कैसे डिफाइन करें? चार, इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करने के लिए शानदार बिज़नेस प्लान कैसे तैयार करें? पाँच, कंपनी को ब्रांड बनाने के लिए एडवर्सिटी को कैसे मैनेज करें? द हाई परफॉर्मेंस एंटरप्रेन्योर एक ऐसी बुक है जो एंटरप्रेन्योर को तो खुद के लिए पैसे कमाने में हेल्प करती ही है, साथ ही साथ दूसरों को भी आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करती है। ये बुक समरी सुनने के बाद न केवल आपको एंटरप्रेन्योर बनने की गाइडेंस मिलेगी, बल्कि आप हमेशा एंटरप्रेन्योर की एनर्जी से भरे रहेंगे। लेखक ने अपनी बुक में बताया है कि किस तरह से आपको बिज़नेस में प्लानिंग करनी चाहिए, टीम फॉर्मेशन कैसे करें, किस तरह से एक कल्चर सेट करना चाहिए, इन सभी चीज़ों को इन्होंने माइंड ट्री लिमिटेड में यूज़ किया है। इनकी बहुत सारी ऐसी टेक्निक्स हैं। तो चलिए इस पूरी बुक में समरी को डिस्कस करते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा प्रयास पसंद आएगा और आपके जीवन में ये बुक समरी वैल्यू ऐड करेगी। तो बने रहे हमारे साथ। मैं हूँ आरजे अनवारुल हसन। आप सुन रहे हैं कुकू एफएम पर high performance entrepreneur book summary. लेखक हैं सुब्रतो बागची। दोस्तों, एक स्टडी में पता चला है कि भारत में जितने भी बिज़नेस शुरू होते हैं, उनमें से आधे पहले साल के अंदर ही बंद हो जाते हैं। ज़्यादातर बिज़नेस के फेल होने का एक बड़ा कारण है कि बहुत से लोग अपनी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी स्टार्ट करते समय होश में कम और जोश में अधिक होते हैं, यानी कि बिना सोचे समझे ही बिज़नेस शुरू कर देते हैं।
जब एक बिज़नेस शुरू करने की सोचें, उससे पहले आपको कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होगा जिनसे यह मालूम चलेगा कि आप बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए तैयार हैं या नहीं। सबसे पहली है बिज़नेस शुरू करने की वजह कि आप बिज़नेस क्यों शुरू करना चाहते हैं। क्या इसकी वजह यह है कि आप अपनी प्रेजेंट सिचुएशन से परेशान हैं या फिर आप अपनी जॉब से इतना तंग आ चुके हैं कि जैसे भी हो अपना खुद का काम धंधा सेट करना चाहते हैं, या इसलिए क्योंकि आपकी जान पहचान के कुछ लोग बिज़नेस कर रहे हैं और अच्छे पैसे बना रहे हैं तो आपने भी उनकी नकल करके बिज़नेस स्टार्ट करने का सोच लिया है। अगर ऐसा है तो आपके बिज़नेस में सक्सेस के चांसेस कम है। बिज़नेस करने से पहले आपके पास कुछ ऐसा होना चाहिए जिसे लेकर आप बहुत एक्साइटेड हो, आपके अंदर से उस आइडिया को लेकर एक पॉजिटिव एनर्जी आनी चाहिए। दुनिया के सबसे अमीर आदमी जेफ बेजोस ने अपनी वॉल स्ट्रीट की रिवार्डिंग जॉब परेशान होकर नहीं छोड़ी थी, बल्कि इंटरनेट के ज़रिए किताबें बेचने का यूनिक आइडिया उन्हें इतना ज़बरदस्त लगा था कि वे खुद को रोक नहीं पाए और एक एंटरप्रेन्योर बन गए। बिज़नेस में आने के लिए आपके पास एकदम यूनिक आइडिया हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मे बी बहुत से लोग पहले से वैसा कुछ कर रहे हो जो आप अभी करना चाहते हैं, पर आपके अंदर उस चीज़ को करने को लेकर जोश ज़रूर होना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि आपको अपने आइडिया पर पूरा विश्वास होना चाहिए। एक एंटरप्रेन्योर को कदम कदम पर चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। किसी भी बिज़नेस को शुरू करते समय ऐसी कई चीज़ें होती हैं जो आपके मन में डाउट पैदा कर सकती हैं। ऐसे में यह ज़रूरी हो जाता है कि आप जिस भी प्रोडक्ट या सर्विस को लेकर बाज़ार में उतरना चाह रहे हैं, उसमें आपका पूरा बिलीव हो, क्योंकि किसी चीज़ को लेकर एक्साइटेड होना उसकी शुरुआत करा सकता है, पर उसमें आप लंबे समय तक टिके रह पाते हैं या नहीं, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप उस आइडिया में कितना विश्वास रखते हैं। एडिसन दस हज़ार बार फेल होने के बाद भी बल्ब इसलिए बना पाए क्योंकि उन्हें विश्वास था कि ऐसा हो सकता है। केएफसी के फाउंडर कर्नल सैंडर्स एक हज़ार बार फेल होने के बाद भी अपना फ्राइड चिकन इसलिए बेच पाए क्योंकि उन्हें अपने आइडिया में पूरा विश्वास था। अगला है कि आप जो करना चाहते हैं उसका मार्केट होना चाहिए। कई एंटरप्रेन्योर्स सिर्फ़ इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि वो ये मानकर चलते हैं कि अगर कोई चीज़ उन्हें अच्छी लग रही है तो वो दुनिया को भी अच्छी लगेगी, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है। इसलिए अगर कुछ करने की सोच रहे हैं तो पहले इस बात को लेकर सचेत हो जाएँ कि उस प्रोडक्ट या उस सर्विस को लेने वाले लोग मार्केट में हैं या नहीं। एग्ज़ाम्पल के लिए, भारत में साड़ियों का बिज़नेस खूब चल सकता है, लेकिन अगर कोई अमेरिका में जाए और साड़ी की दुकान खोले तो यह कहाँ की समझदारी है। इसी तरह अगर कोई जापान की किमोनो ड्रेस भारत में आकर बेचना चाहे तो कितनी बेच पाएगा। इसलिए आप जो करने की सोच रहे हैं उसके लिए पे करने वाला खरीदार भी तैयार है तो ही आप बिज़नेस शुरू कर सकते हैं और उस बिज़नेस को आगे बढ़ा सकते हैं, वरना आपको कुछ और सोचना चाहिए। इस बात की क्लैरिटी करना थोड़ा मुश्किल है, पर अगर थोड़ी सी रिसर्च, मार्केट सर्वे या कुछ एक्सपीरियंस्ड लोगों से बातचीत करके आप चीज़ों को और डीपली समझ पाएँ तो बेहतर होगा।
अगली चीज़ है पैसा। आपका बिज़नेस सोने का अंडा देने वाली मुर्गी बन सकता है, पर पहले मुर्गी को खिला पिलाकर बड़ा करना होता है और इसके लिए ज़रूरत होती है कैश की, और आप जितना कैलकुलेट करके चलते हैं, बिज़नेस में उससे कहीं ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ जाता है। इसलिए बिज़नेस शुरू करने से पहले आपको यह क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपको इसके लिए कितने पैसों की ज़रूरत होगी और आप उसे कहाँ से मैनेज करेंगे। ये सोचकर चलने की ज़रूरत पड़ी तो कहीं ना कहीं से इंतज़ाम हो जाएगा। इसलिए पैसे के इंतज़ाम को लेकर कॉन्फिडेंट होने के बाद ही बिज़नेस स्टार्ट करना चाहिए। नेक्स्ट है फेलियर को फेस करने की हिम्मत। कहते हैं opportunity and risk come in pairs, यानी अवसर और जोखिम जोड़े में आते हैं। नो डाउट आपका बिज़नेस आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, पर वो अपने साथ कई रिस्क भी लेकर आता है और उन्हीं में से एक सबसे बड़ा रिस्क बिज़नेस के फेल होने का होता है। तो सवाल ये उठता है कि आप फेलियर को कैसे हैंडल करते हैं? क्या आप इस बात को एक्सेप्ट कर पाएँगे कि भारी भरकम पैसा लगाने और हार्ड वर्क करने के बाद भी आपका बिज़नेस फेल हो सकता है? क्या आप सब कुछ खत्म होने के बाद भी खुद के लिए प्राउड फील कर सकते हैं कि कम से कम आपने अपना 100 परसेंट एफर्ट दिया? अगर हाँ तो आप बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए तैयार हैं और अगर नहीं तो ये बिज़नेस शुरू करने का सही समय नहीं है। इसलिए बिज़नेस को लेकर ऑप्टिमिस्टिक रहना अच्छा है, but at the same time हमें इस बात के लिए भी मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए क्योंकि इसका आउटकम निगेटिव भी हो सकता है। एक नया बिज़नेस एक न्यू बॉर्न बेबी की तरह होता है, उसे आपका बहुत सारा अटेंशन और टाइम चाहिए होता है। क्या आप वो टाइम देने के लिए तैयार हैं? क्या आप अपनी नींदें छोटी और रातें लंबी करने को तैयार हैं? क्या आप अपने परिवार और यार दोस्तों को ना करने को तैयार हैं? अगर सचमुच आप ऐसा करने को तैयार हैं तो आप बिज़नेस शुरू कर सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो ऐसा करना ठीक नहीं होगा। बिज़नेस को सक्सेस बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करना होगा। सबसे लास्ट चीज़ जो है वो है डेलीगेशन, यानी अपना काम दूसरों को देना। बहुत से लोग सब कुछ खुद ही करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वे ही उसे अच्छे से और पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कर सकते हैं। लेकिन एक एंटरप्रेन्योर हर काम खुद नहीं कर सकता, उसे एक टीम बनानी पड़ती है और कई ज़रूरी काम खुद न करके दूसरों से कराने होते हैं। यह सुनने में आसान लग सकता है, पर कई लोगों के लिए यह मुश्किल होता है क्योंकि वे बिज़नेस से जुड़ी हर एक चीज़ पर अपना पूरा कंट्रोल चाहते हैं, लेकिन जब वो कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो वे अंदर से परेशान होने लगते हैं। एज अ पर्सन आप कैसे हैं? क्या आप अपने हाथ का कंट्रोल दूसरों को देने में कंफर्टेबल हैं या आपके लिए ऐसा करना मुश्किल है? अगर कंफर्टेबल हैं तो आप बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए रेडी हैं और अगर ऐसा नहीं है तो शायद आपको और इंतज़ार करना चाहिए। दोस्तों, एंटरप्रेन्योर एक ऐसा इंसान होता है जो बहुत लोगों के लिए इंस्पिरेशन होता है। आपने शायद सुना होगा कि not everyone can be an entrepreneur. GE company के मालिक थॉमस एल्वा एडिसन, माइक्रोसॉफ्ट के मालिक बिल गेट्स, टाटा के जमशेद जी टाटा, डेल के माइकल डेल, वॉलमार्ट के सैम वॉल्टन और सोनी के एकियो मोरिता दुनिया के सबसे सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर माने जाते हैं। इन सभी लोगों में जो कॉमन चीज़ थी वो इनके कैरेक्टरिस्टिक्स यानी गुण थे जो इनको सक्सेस बनाने में हेल्पफुल रहे।
लेखक ने एक अच्छे एंटरप्रेन्योर के छह कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताया है। अगर आप में भी ये सब गुण हैं तो आप भी एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। पहला गुण है सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास। आपको किसी भी काम को करने के लिए आत्मविश्वास की ज़रूरत होती है। हमें कई बार ऐसे काम करने होते हैं जो पहले हमने अपनी ज़िंदगी में कभी ना किया हो। इसके चलते हमें एक बात का डर हमेशा लगा रहता है कि अगर हम इसमें सक्सेस ना हो पाए तो क्या होगा। हर एंटरप्रेन्योर में आप गजब का आत्मविश्वास पाएँगे, जिसकी वजह से वो आज दुनिया में अपनी छाप छोड़े हुए हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस एक ऐसी स्किल होती है जो आपकी सक्सेस में 80 परसेंट रोल निभाता है। जब आप ये सोचकर कोई काम शुरू करते हैं कि मेरे अंदर इस काम को करने की कैपेसिटी है और मैं इस काम को पूरा कर सकता हूँ, जब ये विश्वास आपके दिल में जग जाता है तो आप अपनी लाइफ में सक्सेस हासिल कर सकते हैं। सक्सेस के लिए सेल्फ कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी होता है, क्योंकि जिन लोगों को खुद पर विश्वास नहीं होता, वे लोग किसी भी फ़ील्ड में सक्सेस नहीं हो सकते। मैं किसी काम का आदमी नहीं हूँ, मेरी किस्मत अच्छी नहीं है, मैं तो इस काम को कर ही नहीं पाऊँगा, मैं अपनी इस आदत को बदल ही नहीं पाऊँगा, लोग इस तरह के बहाने बनाते हैं। जिन लोगों को अपने ऊपर विश्वास होता है, वे जीवन में किसी काम को करने में नहीं हिचकिचाते, क्योंकि उन्हें खुद पर भरोसा होता है कि वे अपने रास्ते में आने वाली हर मुश्किल, हर चुनौती का सामना कर सकते हैं। अगर उन्हें वो काम नहीं आता तो वे उसे किसी भी तरह सीख लेते हैं, और जिन्हें खुद पर विश्वास नहीं होता, वे रास्ते में आने वाली चुनौतियों के डर से बहाने बनाने लगते हैं। दूसरा गुण है कि अच्छे एंटरप्रेन्योर्स अपनी सेंस ऑफ़ फ्रीडम को इंपॉर्टेंस देते हैं, लेकिन वे बहुत डिसिप्लिन होते हैं। एंटरप्रेन्योर्स के सोचने का तरीका दूसरे लोगों से बिल्कुल अलग होता है। वे अपनी सोच को लिमिटेड नहीं रखते। अगर आप दुनिया भर में सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स को देखेंगे तो उन लोगों के सक्सेस के पीछे का राज कहीं ना कहीं उनका सेल्फ डिसिप्लिन भी रहा है। डिसिप्लिन गोल और सक्सेस के बीच का ब्रिज होता है। अगर आप इसके रूल्स के अकॉर्डिंग चलते हैं तो आप लाइफ में सक्सेस हो जाएँगे। इसके अलावा अगर आप इसके अपोजिट काम करते हैं तो आपको लाइफ में कभी भी सक्सेस नहीं मिलेगी। स्कूल और कॉलेज में स्टूडेंट को सबसे पहले डिसिप्लिन सिखाया जाता है, जिससे वो बेटर एजुकेशन ले सके। इसी तरह जो एंटरप्रेन्योर्स अपने बिज़नेस को टॉप पर ले जाना चाहते हैं, उन्हें डिसिप्लिन के रूल को फॉलो करना होगा। तीसरा गुण है कि एंटरप्रेन्योर्स हार्ड वर्क करते हैं और गोल को अचीव करने का प्रयास करते हैं। सक्सेस होने के तरीके में ऑनेस्टली हार्ड वर्क के अलावा और कोई भी ऑप्शन नहीं है। दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी किस्मत बहुत अच्छी होती है और वो टैलेंटेड पर्सनैलिटी के साथ पैदा होते हैं, लेकिन उन्हें भी अपने गोल को अचीव करने और सक्सेस होने के लिए हार्ड वर्क की ज़रूरत होती है। हार्ड वर्क को सक्सेस की एक की माना जाता है। सक्सेस एक ऐसी चीज़ है जिसे किसी शॉर्टकट तरीके से अचीव नहीं किया जा सकता है। उसे अचीव करने के लिए हार्ड वर्क के साथ डेडिकेशन की ज़रूरत होती है। सक्सेस उन लोगों के हाथ आती है जो अपने डिटर्मिनेशन के साथ अपने गोल्स का पीछा करते हैं। सक्सेस उन लोगों को कभी नहीं मिलती जो केवल अपने गोल्स को अचीव करने के सपने देखते हैं और उसे पाने के लिए कुछ नहीं करते। क्या आपने कभी किसी चींटी को रोटी का टुकड़ा ले जाते हुए देखा है? कई बार वो जो खाना ले जाती है वो बहुत भारी होता है और वो खाना बीच में ही गिरा देती है। इसके बाद भी चींटियाँ कभी निराश नहीं होती हैं और फिर से वो उसे ले जाने की कोशिश में लग जाती हैं। ये हार्ड वर्क का एक सबसे अच्छा एग्ज़ाम्पल है जो हमें अपनी लाइफ में बहुत कुछ सिखाता है।
चौथा गुण है कंसिस्टेंसी। अगर आप अपने काम में कंसिस्टेंट नहीं रहेंगे तो आप अपने काम को पूरी तरह से जस्टिफाई नहीं कर पाएँगे। कंसिस्टेंसी आपके जीवन में ऐसी आदत होती है जो आपकी लंबे समय तक मदद करती है। एक कंसिस्टेंट इंसान में हमेशा से ही अपने काम को लेकर जोश नज़र आता है, इसीलिए एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए कंसिस्टेंसी ज़रूरी है। पांचवा गुण है रिस्क लेने की आदत। अगर ज़िंदगी में रिस्क लेने की आदत है तो आप में एक एंटरप्रेन्योर बनने की कैपेसिटी है। ये एक ऐसी आदत है जो आपको ज़िंदगी में बहुत दूर तक लेकर जा सकती है, क्योंकि कोई भी काम बिना रिस्क लिए कभी भी सक्सेसफुल नहीं होता। एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए आप में यह खूबी होना बहुत ज़रूरी है। छठा गुण है खुले दिमाग वाला यानी ओपन माइंडेड होना। एक एंटरप्रेन्योर हमेशा अपना दिमाग खुला रखता है। वो सभी को अच्छी तरह से सुनता है, सभी से सलाह लेता है, फिर कंक्लूजन निकालता है और कार्रवाई करता है। आपको नेचुरली अपने आसपास के लोगों, आपकी लाइफ में होने वाले इंसिडेंट से सीख लेकर अपना दिमाग खुला रखना होगा, तभी आप एक अच्छे सक्सेसफुल लीडर के रूप में लोगों के सामने मिसाल पेश कर पाएँगे। ओपन माइंडेड रहना एक अच्छे एंटरप्रेन्योर की पहचान होती है, जिससे वो बड़ी से बड़ी मुश्किल का सामना भी आसानी से कर सकता है। अपॉर्चुनिटी हर जगह होती है। ज़रूरत है तो बस इसे पहचानने की और इसका फ़ायदा उठाने की। इसे समय रहते हुए जो इंसान पहचान लेते हैं, वे उससे फ़ायदा ले लेते हैं और जो नहीं पहचानते हैं, वे बस इसकी तलाश में ही रह जाते हैं। जहाँ इंसान की ज़रूरत पैदा होती है, अपॉर्चुनिटी अक्सर वहीं छिपी होती है। अगर आप कोई काम कर रहे हैं और उसमें आपको कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो समझ लीजिए कि उसके पीछे कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी छिपी हुई है। आपको सिर्फ़ इसे समझने की ज़रूरत है। हम इसे एक एग्ज़ाम्पल से समझ सकते हैं, जैसे हम लोग किसी खेत में कहीं पर होल देखकर उसे नॉर्मल मान बैठते हैं, जबकि सपेरा उस होल को देखकर समझ जाता है कि इसमें सांप रहता है और इसी तरह सही होल पहचान कर उसमें से सांप निकाल भी लेता है। यही सिचुएशन एक बिज़नेस में एंटरप्रेन्योर्स के साथ होती है। दुनिया के जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो सही टाइम में सही अपॉर्चुनिटी का यूज़ करके सक्सेस हुए हैं। अक्सर लोग कहते हैं कि उन्हें राइट अपॉर्चुनिटी नहीं मिली या जब मिली तो वो पूरी तरह से तैयार नहीं थे। मान लीजिए आप एक बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं और आपके पास कम पैसे हैं, हुनर भी नहीं है और ना ही उसको चलाने का एक्सपीरियंस। तब आपको लगता है कि आपके पास एक आइडिया है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि वो आइडिया एक अपॉर्चुनिटी ही हो, आपको इसकी पहचान करनी आनी चाहिए। अपॉर्चुनिटी किसी खास टाइम पीरियड में नहीं आता, इसलिए इसको पहचानना इतना आसान नहीं होता है। तो सवाल ये उठता है कि हम अपने बिज़नेस में राइट अपॉर्चुनिटी को कैसे पहचान सकते हैं जो हमें सक्सेस की ओर ले जाए। इसके लिए लेखक ने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेस पर इंफॉर्मेशन शेयर की है, जिसे हर एक एंटरप्रेन्योर को जानना चाहिए। ये आपको बिज़नेस की राइट अपॉर्चुनिटी समझाने में मदद करेगा। इस चैप्टर में लेखक राइट अपॉर्चुनिटी पहचानने के चार तरीके बताते हैं।
पहला है चेंज एटीट्यूड। अगर कभी भी आप अपने करियर में अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं तो आपको यह कोशिश करनी चाहिए कि समय रहते उस अपॉर्चुनिटी को हासिल कर लें। तो इस समय आप जो भी डिसीज़न लेंगे, उसका पॉजिटिव इंपैक्ट आपकी लाइफ में लंबे समय तक होगा। हो सकता है आपको थोड़े समय तक बेनिफिट ना हो, लेकिन आने वाले समय में आपको ज़रूर इससे बेनिफिट होने वाला है। इसलिए आप जो भी डिसीज़न लें, वो फ्यूचर को ध्यान में रखकर लें। दूसरा है, मार्केट का ध्यान रखें। यानी मान लीजिए आप कोई नया बिज़नेस शुरू कर रहे हैं तो आप मार्केट के हाव भाव को देखकर ही किसी बिज़नेस की शुरुआत करें। आपको सबसे पहले मार्केट में यह देखना होगा कि लोगों की डिमांड क्या है, आखिर लोग कौन से प्रोडक्ट और सर्विसेज़ चाहते हैं, क्या उन्हें वो सर्विस मार्केट में मिल रही है या नहीं। जब एक बार आप कस्टमर की डिमांड को जान लेंगे, उसके बाद आप उन प्रोडक्ट को मार्केट में लेकर आए जिनकी सबसे ज़्यादा डिमांड है और मार्केट में वे अवेलेबल नहीं है। यह आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी की तरह काम करेगा। अब मान लीजिए आपको यह पता चल गया है कि लोगों को किन किन चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन आप लंबे समय से सोच विचार तो कर रहे हैं, लेकिन उस काम को शुरू नहीं कर पा रहे हैं। तो हो सकता है कि आपकी इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा कोई दूसरा इंसान उठा ले और वो आपसे पहले मार्केट में उन प्रोडक्ट या सर्विस को लॉन्च कर दे। तीसरा है, जल्दबाजी से बचिए। अगर आप इस वहम में हैं कि फलाना अवसर आपकी ज़िंदगी रातों रात बदल देगा तो यकीन मानिए ऐसा कुछ नहीं होगा। ज़िंदगी कोई यूट्यूब वीडियो नहीं है कि रातों रात वायरल हो जाए। हर सक्सेस के पीछे हार्ड वर्क, डेडिकेशन, विश्वास और सेक्रीफाइसेस छिपे होते हैं। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। कुछ लोग कहते हैं कि ये अपॉर्चुनिटी छोटी है और या बड़ी, लेकिन उनका ऐसा मानना बिल्कुल गलत है, क्योंकि इंसान चाहे तो किसी भी छोटे काम को बड़ा कर सकता है। दुनिया में जितने भी महान लोग हैं, उन सभी ने अपने बिज़नेस की शुरुआत छोटे लेवल से ही की थी, लेकिन वो छोटे लेवल पर ही नई नई अपॉर्चुनिटी को सर्च करते हुए आगे बढ़ते गए। चौथा है रेडी टू चेंज। हो सकता है कि आपने अपने गोल तक पहुँचने का जो रास्ता चुना है, उसमें आपको अलग अलग रास्ते पर अलग अलग अपॉर्चुनिटी मिले, और ऐसा भी हो सकता है कि एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, सैकड़ों बार आपको अपने रास्ते बदलने पड़े और कई बार आपको अपने तरीकों में बदलाव लाना पड़े। कई बार आपको अपने प्रोडक्ट्स पैकेजिंग में भी बदलाव लाना पड़े। ये सब तरीके ही आपको अपनी यूनिक सेलिंग लेवल तक ले जाएँगे, जो आपकी सक्सेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। यूनिक सेलिंग लेवल को यूएसपी यानी यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन या पॉइंट भी कहा जाता है, जिसका मतलब है बिज़नेस में आप वो क्वालिटी बिल्ड करें जो औरों से अलग हो। दुनिया में जो सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, वे कभी भी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करते हैं। इसी वजह से वो बड़े मुकाम को हासिल करते हैं। एक राइट अपॉर्चुनिटी को मिस करना आपके लिए कितना नुकसानदायक हो सकता है, इसको हम एक स्टोरी के ज़रिए समझते हैं। एक लड़का पेट्रोल पंप पर काम करता था। पूरे दिन में उसे बहुत सारी गाड़ियाँ देखने को मिलती हैं और वो सोचता कि वो भी ऐसा क्या करे, उसके पास भी पैसा और गाड़ी हो जाए। एक दिन एक अमीर आदमी उस पेट्रोल पंप पर मर्सिडीज गाड़ी में आता है और उस लड़के को कहता है कि इसमें तीन हज़ार रुपए का पेट्रोल डाल दो।
लड़का उस गाड़ी को देखकर उसकी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाता है और वो इस इंसान से पूछ बैठता है कि उसे भी ज़िंदगी में गाड़ी और पैसा चाहिए तो उसे क्या करना होगा। तब वो इंसान उसे एक विजिटिंग कार्ड देता है और कहता है कि तुम इस एड्रेस पर आ जाना और फिर मैं तुम्हें एक बिज़नेस बताऊँगा। लड़का उस इंसान से वो विजिटिंग कार्ड को लेकर उसे देखने लगता है तो उसके मन में बहुत सारे आइडियाज़ आने लगते हैं। वो मन ही मन सोचने लगता है कि पता नहीं कहीं वो आदमी उसे कोई गलत काम करने को तो नहीं कहेगा। ऐसा थॉट्स आने के बाद वो लड़का उस विजिटिंग कार्ड को डस्टबिन में फेंक देता है। दो साल बीत जाते हैं, वो लड़का उसी पेट्रोल पंप पर काम करता रहता है और एक मर्सिडीज गाड़ी उसी पेट्रोल पंप पर आती है। लड़का उस गाड़ी को देखकर हैरान रह जाता है, लेकिन इस बार वो गाड़ी कोई और आदमी लेकर आता है और वो गाड़ी से उतरकर उस लड़के को दो हज़ार रुपए का तेल डालने को कहता है। वो लड़का उस इंसान से कहता है कि आज से दो साल पहले तुम्हें किसी बिजनेसमैन ने एक विजिटिंग कार्ड दिया था क्या? वो लड़का कहता है हाँ, लेकिन मैंने वो डस्टबिन में फेंक दिया था। तभी वो इंसान उससे कहता है कि यही तुम्हारी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी कि तुमने वो अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। और वो कहता है कि दो साल पहले मैं भी इसी पेट्रोल पंप पर सफ़ाई कर्मचारी का काम करता था। एक दिन जब मुझे ये विजिटिंग कार्ड सफ़ाई करते समय मिला तो मैं सीधा उस आदमी से जाकर मिला जिसने तुम्हें यह विजिटिंग कार्ड दिया था। मैंने इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से नहीं जाने दिया। इस स्टोरी से हमें यह सीखने को मिलता है कि लाइफ में कोई भी अपॉर्चुनिटी हमें मिले तो उसे मिस नहीं करना चाहिए। यही बात एक एंटरप्रेन्योर पर भी लागू होती है। बिज़नेस चाहे किसी भी तरह का हो, लेकिन उसकी सक्सेस के लिए एक परफेक्ट टीम का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक परफेक्ट टीम ही एक बिज़नेस को टॉप पर ला सकती है। इसीलिए बिज़नेस में सक्सेस के लिए टीम के इंपॉर्टेंस को समझना ज़रूरी है। जो एंटरप्रेन्योर्स बिज़नेस में टीम की इंपॉर्टेंस को समझते हैं, वे अपने लिए लगातार अच्छी से अच्छी टीम बनाने के लिए हर संभव कोशिश करते रहते हैं और यही टीम उन्हें ऊंचाइयों तक पहुंचाती है। अगर आप भी एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं तो सिर्फ़ अपने बजट और बिज़नेस के फ़ील्ड पर ही फोकस न करें, बल्कि अपने प्रोजेक्ट को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए एक अच्छी टीम फॉर्मेशन भी करें। अब सवाल यह है कि एक अच्छी टीम कैसे तैयार की जाए। इसके लिए लेखक ने अपनी बुक में कुछ टिप्स शेयर किए हैं, जिनको फॉलो करके आप अपने बिज़नेस के लिए एक अच्छी टीम तैयार कर सकते हैं। पहला टिप्स है फोकस ऑन डाइवर्सिटी, यानी डाइवर्सिटी पर ध्यान दें। जब भी आप रिक्रूटमेंट करते हैं तो हमेशा डाइवर्सिटी पर ध्यान दें। अगर आप सोचेंगे कि आपको एकदम आपके जैसे ही लोग कंपनी में चाहिए या फिर किसी एक इंसान को फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस बनाकर अगर आप हायरिंग करेंगे तो ये सही नहीं है। हमेशा अलग अलग तरह के लोगों को अपने बिज़नेस से जोड़ें ताकि वो अपनी अपनी तरह से बिज़नेस को आगे ले जाने में आपकी हेल्प कर सके। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि अलग अलग लोग होने पर जब भी आपको किसी नए आइडिया की ज़रूरत होती है या फिर आप बिज़नेस को लेकर ब्रेन स्टॉर्म करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छे सुझाव मिलते हैं। दूसरा टिप्स है कॉम्प्लीमेंट्री कंपोजिशन, यानी आपको एक ऐसी टीम को चूज़ करना है जिसके लिए सभी मेंबर एक दूसरे की कमजोरियों को समझें और फेलियर को फेस करने के लिए हमेशा तैयार हो। जब आप ऐसा कर पाते हैं तो आपके पास दो बेहतरीन चीज़ होती हैं। पहली, इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने की कैपेसिटी और दूसरी, टीम मेंबर के टैलेंट को इंक्रीज करने की कैपेसिटी। जब कोर मज़बूत होता है तो अपने आसपास के दूसरे अच्छे लोगों को अट्रैक्ट करना इजी हो जाता है।
तीसरा है आर्ट ऑफ़ पीपल। इसको समझना बहुत ज़रूरी है। बिज़नेस के लिए ग्रेट टीम तैयार करने के लिए इस मिशन में आर्ट ऑफ़ पीपल की एबिलिटी एक लीडर में होती है तो इजीली एक परफेक्ट टीम बनकर तैयार हो जाती है। आर्ट ऑफ़ पीपल एबिलिटी का मतलब है कि कैसे सैकड़ों और हज़ारों लोगों को हैंडल किया जाए, हर टीम मेंबर को सही काम दिया जाए, कैसे उनकी स्किल को बिज़नेस के लिए यूटिलाइज किया जाना चाहिए। इन सिचुएशन को समझकर एम्प्लॉयज़ की स्किल का यूज़ करना ही आर्ट ऑफ़ पीपल कहलाता है, जो हर लीडर में होनी चाहिए। बिना इसके आप एक ग्रेट टीम नहीं बना पाएँगे। चौथा है शेयर्ड विजन, यानी ऐसे लोगों के साथ काम करें जिन्हें अपने काम का मोटिव पता हो। आपके टीम के लोगों को इस बात का पता होना चाहिए कि वो जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहे हैं उसका गोल क्या है। जब तक टीम के मेंबर्स और लीडर को अपने बिज़नेस गोल के बारे में नहीं पता होगा, तब तक वो किसी भी गोल को अचीव नहीं कर पाएँगे। पांचवा है बिज़नेस में वर्क लाइफ बैलेंस रखें, यानी आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में यूँ ही लोगों के पास समय कम रहता है। ऐसे में ऑफ़िस में वर्क लाइफ बैलेंस होना बेहद ज़रूरी है। कोशिश करें कि ऑफ़िस के रूल्स सबके लिए सेम रहें और किसी भी एक मेंबर पर ज़्यादा प्रेशर ना आए। साथ ही उन्हें कुछ इस तरह की फ्लेक्सिबिलिटी दें ताकि वो फुल एनर्जी से काम कर सकें। साथ ही कोशिश करें कि मेंबर के पर्सनल लाइफ को लेकर सवाल न किए जाएँ। छठा है, माइक्रो मैनेज करने से बचें। कोशिश करें कि आप अपने साथ काम करने वालों को स्पेस दें और उन्हें सिर्फ़ सही डायरेक्शन दिखाएँ, ना कि हर बात पर उन्हें टोकें। याद रखें कि अगर आप अपने साथ काम करने वालों पर विश्वास नहीं दिखाएँगे तो वे भी आप पर यकीन नहीं कर पाते हैं और ये उनके परफॉर्मेंस के लेवल को कम करता है। इस तरह से अगर आप अपने साथ काम करने वाले लोगों को इज़्ज़त देते हैं और उनके काम के लिए उन्हें वैल्यू देते हैं तो ये उन्हें और ज़्यादा काम करने के लिए इंस्पायर करेगा। हमेशा अगर आपके ध्यान में रखेंगे कि आपके अलावा आपके साथ काम करने वाले लोग भी बिज़नेस के लिए उतने ही ज़रूरी हैं, तो आप उनको चूज़ करने में किसी भी तरह की लापरवाही नहीं करेंगे। सातवां है कि एक्सपीरियंस की तलाश करें। ज़रूरी नहीं है कि किसी काम के लिए हमेशा एक्सपीरियंस की ही ज़रूरत पड़ती है। कई बार पहली बार बिना एक्सपीरियंस वाले लोग भी अपने काम को अच्छे से समझते हैं और बहुत जल्द ही वो अपना काम दूसरों से भी अच्छी तरह करना शुरू कर देते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको अपने काम के लिए एक एक्सपीरियंस कैंडिडेट की ज़रूरत है, तो कोशिश करें कि आप ऐसे मेंबर चुनें जो आपको आपके काम में पहले दिन से ही हेल्प करना शुरू कर दें। आठवां है कि हमेशा कंपनी का कल्चर अच्छा बनाएँ। लोग अपने आप ही ऐसी जगह काम करना चाहते हैं जहाँ के बारे में उन्होंने अच्छी बात सुनी हो। ज़रूरी यह भी है कि आपकी कंपनी की इमेज मार्केट में अच्छी होनी चाहिए। इसके लिए हमेशा कुछ ना कुछ रूल बनाकर रखें जो सभी के लिए सेम हो। इसके अलावा ब्रांड की पॉजिटिव ब्रांडिंग पर भी काम करें। इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपसे जुड़ने की इच्छा रखेंगे और आपको अपने बिज़नेस के लिए अच्छे लोगों की एक टीम मिल जाएगी। साथ ही आजकल बहुत सी ऑनलाइन वेबसाइट ऐसी आ गई हैं जहाँ पर लोग किसी भी कंपनी या प्रोडक्ट या फिर ब्रांड की सर्विस को लेकर रिव्यू पोस्ट करते हैं। कोशिश करें कि आपकी कंपनी के बारे में इंटरनेट पर रिव्यू अच्छे रहें और यकीन माने यह तभी होता है जब लोग आपके साथ काम करके खुश रहते हैं और खुद को आगे बढ़ता हुआ महसूस करते हैं। जब आप लोगों के बीच अच्छी बॉन्डिंग रखेंगे तो आप एक ग्रेट टीम तैयार कर सकते हैं जो आपके बिज़नेस को सक्सेसफुल बनाने में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है।
नौवां टिप्स है सेंस ऑफ़ ह्यूमर। इस मॉडर्न लाइफ में लोगों की मुश्किलें और बढ़ती ही जा रही हैं, जिसके कारण हर इंसान टेंशन में रहता है। एक चिड़चिड़े स्वभाव वाले इंसान से ज़्यादा एक खुश और अच्छे सेंस ऑफ़ ह्यूमर वाले इंसान को ज़्यादा पसंद किया जाता है। ऐसा इंसान अपनी बातों से लोगों की टेंशन को कम करता है और माहौल को भी खुशनुमा बनाता है। जो लोग खुश नहीं रहते या किसी मौके पर खुलकर हंस नहीं सकते, वे अपने बिज़नेस को लंबी दौड़ में नहीं खींच सकते। लेखक कहते हैं कि अगर कोई इंसान बिज़नेस के लिए कैपेबल है, लेकिन उसमें सेंस ऑफ़ ह्यूमर की कमी है तो मैं ऐसे इंसान को टीम का हिस्सा नहीं मानूँगा। क्योंकि बिज़नेस में ऐसी बहुत सी सिचुएशन आती है जब लीडर के साथ साथ टीम के मेंबर भी टेंशन में आ जाते हैं। उस समय अगर टीम के मेंबर सेंस ऑफ़ ह्यूमर का इस्तेमाल करके सिचुएशन को ठीक करना जानते हैं तो टीम नेगेटिव चीज़ों को भूलते हुए बिज़नेस को आगे ले जाने के लिए न्यू स्ट्रेटेजी को फॉलो करती है। लेखक कहते हैं कि उनकी कंपनी माइंड ट्री में बिज़नेस को ग्रो करने के लिए समय समय पर मीटिंग होती है। कभी कभी मीटिंग के दौरान टीम के मेंबर्स के बीच कहा सुनी भी हो जाती है, लेकिन उनकी टीम के मेंबर्स के बीच इतना अच्छा कॉम्बिनेशन होता है कि वे लोग मीटिंग से बाहर आते ही एक दूसरे के साथ रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं कि उनके बीच कोई लड़ाई झगड़ा हुआ ही नहीं। किसी भी सक्सेसफुल बिज़नेस के सक्सेस होने के पीछे विजन, मिशन और कोर वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। किसी छोटे बिज़नेस को बड़ा बनाने के लिए ऑथेंटिक एंटरप्रेन्योरशिप और कॉर्पोरेट लीडरशिप की ज़रूरत होती है। मान लीजिए आप ए पॉइंट पर खड़े हैं और आपको बी पॉइंट तक जाना है तो यह आपके विजन है। कहने का मतलब यह है कि आप अपने फ्यूचर में अगले पाँच से दस सालों में खुद को कहाँ पर देखना चाहते हैं। जितनी भी सक्सेसफुल कंपनियाँ होती हैं, उनका विजन अगले दस सालों का होता है। विजन आपके साथ साथ आपके एम्प्लॉयज़ को भी बिज़नेस के लिए एक्साइटेड रखता है। यह आपको फ़िज़िकल आँखों से नहीं दिखाई देता है, बल्कि यह मन की आँखों से दिखता है। बहुत से लोग मिशन और विजन को एक ही मान लेते हैं, असल में ऐसा होता नहीं है। अगर आपको ए से बी तक जाना है तो आप क्यों जाएँगे, ये आपका मिशन हो गया है, और आप कहाँ जाएँगे, ये आपका विजन हो गया। हम बात करेंगे दुनिया की कुछ सक्सेसफुल कंपनियों के विजन और मिशन के बारे में, जो कि हर एक एंटरप्रेन्योर को जानने चाहिए। सबसे पहला एग्जांपल ले लें तो वो है एलन मस्क का। एलन मस्क की टेस्ला कंपनी, इस कंपनी का पहला विजन है एक मोस्ट कंपेलिंग कार कंपनी बनाना, जो कंपनी के लीडरशिप और काम करने के तरीके को दिखाता है। दूसरा ये कि दुनिया भर में यह दिखा देना चाहते हैं कि इनकी कंपनी इस विजन को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में पूरा कर लेंगे। टेस्ला कंपनी के मालिक एलन मस्क पूरी दुनिया से पेट्रोल और डीजल पर चलने वाली गाड़ियों को खत्म करने के लिए भी जी जान से काम कर रहे हैं। ये दुनिया भर में इलेक्ट्रिक व्हीकल के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर ये ऐसा कर लेते हैं तो मान लीजिए इनका विजन पूरा हो जाएगा। टेस्ला कंपनी का विजन के मिशन की बात करें तो ये चाहते हैं कि इनके काम करने की स्पीड काफ़ी तेज हो। इसके लिए ये खुद भी स्पीड से काम करेंगे और दुनिया को भी स्पीड से इलेक्ट्रिक व्हीकल में शिफ्ट करने का काम करेंगे। दूसरा एग्ज़ाम्पल अमेजॉन कंपनी का लेते हैं। इनके विजन में तीन पॉइंट्स हैं। इनका पहला विजन है दुनिया के हर एक इंसान को अपना कस्टमर बनाना। दूसरा, कस्टमर प्रायोरिटाइजेशन, यानी कस्टमर को उनकी ज़रूरत का सामान कम रेट पर प्रोवाइड करना। और तीसरा है कस्टमर को घर बैठे ही सभी ज़रूरत के सामान डिलीवर कर देना, वो भी कम समय में।
इस कंपनी का मिशन है कि दुनिया भर में अपने प्रोडक्ट को कम से कम प्राइस रेंज में लोगों तक पहुंचाना। ये कंपनी अपने कस्टमर को बेस्ट अवेलेबल सिलेक्शन देना चाहती है, जिससे वे कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। कन्वीनियंस भी इतना कि लोगों को घर बैठे बैठे उनका सामान मिल जाए। तीसरा एग्जाम्पल है गूगल कंपनी का, जिसके सर्च इंजन पर लगभग पूरी दुनिया अपना कंफ्यूजन क्लियर करने और अपने हर तरह के सवालों का जवाब ढूँढने आती है। गूगल कंपनी का मिशन है दुनिया भर की सभी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना। गूगल आज दुनिया की सबसे बड़ी वेब सर्च कंपनी बन चुकी है। गूगल पर आपको हर तरह की इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, चाहे वो किसी भी फ़ील्ड या इंडस्ट्री की हो। गूगल अभी भी ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुँचाने के मिशन पर काम कर रही है। मिशन और विजन को जानने के बाद अब बात आती है कोर वैल्यू की। तो कंपनी के सक्सेस के लिए कोर वैल्यू इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर बिज़नेस में देखा गया है कि वैल्यू को मैक्सिमाइज करने के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट एक साथ मिलकर काम करते हैं। कोर वैल्यू ज़रूरी है क्योंकि ये कंपनियों को फ्यूचर ग्रोथ की प्लानिंग के समय अपॉर्चुनिटी और कॉस्ट को डिसाइड करने में हेल्प कर सकता है। लेखक कहते हैं कि अगर आप अपने बिज़नेस में थ्री कोर वैल्यूज़ को ऐड करते हैं तो आपका बिज़नेस एक रॉकेट की तरह उड़ने लगेगा, जिसमें से पहला कोर वैल्यू यह है कि आपको बिज़नेस में पैसों के लिए काम नहीं करना चाहिए, बल्कि लोगों के लिए काम करें। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हमारे बिज़नेस के साथ बहुत ज़्यादा लोग जुड़ते हैं तो हमारा बिज़नेस उतना ही बड़ा होता चला जाता है। अगर आप ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के चक्कर में अपने कस्टमर्स पर ध्यान नहीं देंगे तो बहुत कम चांस है कि आप अपने बिज़नेस को सक्सेस बना पाएँगे। दूसरी कोर वैल्यू है लोगों में अपना इंटरेस्ट शो करें। बिज़नेस में दिन भर में आपके पास बहुत सारे कस्टमर्स आते हैं, जिन्हें आपको हैंडल करना होता है। ऐसा करते हुए अक्सर आप थका हुआ महसूस करने लगते हैं, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आपके पास कोई नया कस्टमर आए तो आपको उनसे स्माइल के साथ बात करनी है। उन्हें ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए कि आप उनमें इंटरेस्ट शो नहीं कर रहे हैं। जब आप अपने कस्टमर को वैल्यू देने लगेंगे तो आपके प्रोडक्ट और सर्विस की वैल्यू अपने आप इंक्रीज होने लगेगी और लोग आपके साथ लंबे समय तक जुड़े रहेंगे। तीसरी कोर वैल्यू है कि आप अपने सेटिस्फेक्शन के लिए काम करें। जब आप अपने बिज़नेस के लिए काम कर रहे हैं तो आपको सेटिस्फेक्शन कम मिलेगा जब आपका बिज़नेस अच्छा चलेगा और आपको लगेगा कि आपने जो प्लान एग्जीक्यूट किया है वो सही तरीके से वर्क कर रहा है। जब तक आपको अपने वर्क में सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, तब तक आप सक्सेसफुल बिजनेसमैन नहीं बन पाएँगे और ना ही अपने टीम के मेंबर्स को मोटिवेट कर पाएँगे। अगर आप अपने बिज़नेस में पूरे सेटिस्फेक्शन के साथ काम करते हैं तो इससे आपके जो गोल्स हैं, उनको अचीव करने में आपका फोकस बढ़ता है। इसके साथ ही आप अपने बिज़नेस में आने वाली ग्रेट अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करेंगे। जब भी कोई इन्वेस्टर आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने की सोचेगा तो सबसे पहले वो आपसे एक सवाल ज़रूर करेगा कि उसे क्यों आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए। आप कैसे दूसरों से डिफरेंट हैं? आपकी कंपनी में काम करने वाले वर्कर्स भी आपसे यह सवाल कर सकते हैं कि वो आपकी कंपनी में काम कर रहे हैं तो ऐसा क्या है आपकी कंपनी में जिससे उन्हें कुछ सीखने को मिलेगा। दुनिया में वही इंसान सक्सेसफुल होता है जो डिफरेंट स्ट्रेटेजी से काम करता है।
दुनिया में जितनी भी सक्सेसफुल कंपनियों की हिस्ट्री देखेंगे तो आप पाएँगे कि उन सभी के पॉपुलर होने के पीछे एक डिफरेंट स्ट्रेटेजी है। एग्ज़ाम्पल के लिए एप्पल अपने यूनिक डिज़ाइन और कल्टिश कल्चर के लिए दुनिया भर में पॉपुलर है। इंटेल दूसरी कंपनियों से इसलिए डिफरेंट है क्योंकि वो लगातार कम प्राइस में माइक्रो प्रोसेसर की कैपेसिटी बढ़ाने की एबिलिटी रखता है। डेल इसलिए डिफरेंट है क्योंकि उसके पास सप्लाई चेन को मैनेज करने का नॉलेज है। बॉडी शॉप ब्यूटी बढ़ाने के साथ साथ सोशल एक्टिविज्म को बढ़ाने के लिए डिफरेंट है। जेट ब्लू इसलिए डिफरेंट है क्योंकि वो लोगों को कम पैसों में अच्छी हवाई यात्रा करवाती हैं। इन सभी एग्जाम्पल्स को देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि अपने बिज़नेस को टॉप पर ले जाने के लिए आपको डिफरेंट तरीके से काम करना होगा। कुछ बातें हैं जो हर एंटरप्रेन्योर को जान लेनी चाहिए, जैसे सक्सेसफुल बिज़नेस के पीछे डिफरेंशिएशन का होना ज़रूरी है। इस कॉन्सेप्ट को हम एक एयरलाइंस के बिज़नेस बेस पर समझ सकते हैं, जैसा कि सभी एयरलाइन अपने प्लेन्स बोइंग या एयरबस से खरीदती हैं और उसमें जो इंजन लगाया जाता है वो जीई या रॉल्स रॉयस से तैयार होता है। एक ही हवाई अड्डे से उड़ान भरते हैं और लैंड करते हैं, फिर भी ये एक दूसरे से डिफरेंट होती है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर इनमें ऐसा क्या है जो एयरलाइंस को डिफरेंट बनाता है? लेखक का मानना है कि डिफरेंशिएशन छह घोड़ों का एक रथ है जो एक साथ मजबूती से बिज़नेस में काम करता है। इन छह घोड़ों को एनर्जी के साथ एक ही दिशा में खींचने की ज़रूरत होती है। डिफरेंशिएशन के ये छह घोड़े हैं domain, tools, methodology, quality, innovation और ब्रांडिंग। सबसे पहले बात करते हैं डोमेन की तो डोमेन का मतलब है एक ही इंडस्ट्री में वर्क करना। किसी भी बिज़नेस की शुरुआत एक पर्टिकुलर फ़ील्ड में होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आइसक्रीम बनाते बनाते आप सॉफ्टवेयर बनाने लगे। इसके बाद लेखक बताते हैं कि आपको अपने लॉयल कस्टमर का विश्वास जीतना होगा और उन्हें अपने प्रोडक्ट या सर्विस से सेटिस्फाइड करना होगा। किसी भी कंपनी को सक्सेसफुल बनाने के लिए ऐसा नहीं है कि आपकी कंपनी बहुत बड़ी होनी चाहिए। एक छोटी सी कंपनी से भी आप सक्सेसफुल होने की शुरुआत कर सकते हैं। दूसरा है टूल्स। सक्सेसफुल और डिफरेंशिएशन कंपनीज़ अपने कॉम्पिटिटर से यूनिक और बेटर टूल्स का इस्तेमाल करती हैं। जब से इंसान ने टूल्स का इनोवेशन किया है, तब से यह हमारी लाइफ के इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुके हैं। राइट टूल्स बिज़नेस में प्रोडक्टिविटी में हेल्प करते हैं। अगर आप मार्केट में अपने कॉम्पिटिटर से अच्छा और यूनिक करना चाहते हैं तो आपको बिज़नेस टूल्स का इस्तेमाल करना चाहिए। इसको हम एक एग्ज़ाम्पल के ज़रिए समझते हैं। अगर आप गाँव के हॉस्पिटल और शहर के हॉस्पिटल के बीच अंतर करें तो आपको यह देखने को मिलेगा कि गाँव से ज़्यादा लोग शहर के हॉस्पिटल में इलाज करवाना पसंद करेंगे, क्योंकि वहाँ पर उनको हर तरह की सुविधाएँ मिलेंगी। शहर के हॉस्पिटल में सिटी स्कैन से लेकर और बड़ी बड़ी मशीनें लगी होती हैं जो मिनट में पेशेंट की बीमारी का पता लगा लेती हैं। अगर आप इतिहास देखेंगे तो आप पाएँगे कि जिन लोगों ने टूल्स का इस्तेमाल किया है, हमेशा ही सक्सेसफुल रहे हैं। इब्राहिम लोधी ने 1517 से लेकर 1526 तक दिल्ली में राज किया। उन्हें लगता था कि उनकी आर्मी के आगे कोई भी नहीं टिकने वाला, लेकिन 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोधी की सेना पर अटैक कर दिया। बाबर के तोपों के सामने इब्राहिम लोधी की सेना नहीं टिक पाई। अगर बाबर युद्ध में तोप जैसे टूल्स का इस्तेमाल नहीं करता तो क्या वो युद्ध में जीत हासिल कर सकता था?
तीसरा है मेथोडोलॉजी, यानी आपके काम करने का तरीका। दुनिया में जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, वे अपने काम करने के तरीके पर बहुत ज़्यादा ध्यान देती हैं। आपका बिज़नेस छोटा हो या बड़ा, आपको खुद से हमेशा यह सवाल करना चाहिए कि आपकी बिज़नेस मेथोडोलॉजी क्या है। बिना इस बात को जाने आप अपने बिज़नेस में आ रही प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे तो बहुत कम चांस है कि आप इसमें सक्सेस हो पाएँगे। इसलिए सबसे पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको अपने काम के तरीके को समझना होगा, उसी के बेस पर अपने बिज़नेस में आ रही प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास करना है। चौथा है क्वालिटी। जब भी हम कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो हमारी यही कोशिश रहती है कि हमें कम पैसों में अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मिल जाए और हम ऐसे कंपनी के प्रोडक्ट खरीदना पसंद करेंगे जो सस्ता होने के साथ अच्छी क्वालिटी में आता है। आप अपनी कंपनी में भी जो प्रोडक्ट या सर्विस लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, उसमें आपकी यही कोशिश होनी चाहिए कि आप अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट और सर्विस लोगों को प्रोवाइड कर सकें ताकि लोग लंबे समय तक आपसे जुड़े रहें। अगर आपको दुनिया में अपने कॉम्पिटिटर से कुछ हटके करना है तो आपको अपने प्रोडक्ट या सर्विस की क्वालिटी में कोई भी कंप्रोमाइज नहीं करना है। पांचवा है इनोवेशन। अगर आपको मार्केट में दूसरी कंपनियों से खुद को अलग दिखाना है तो आपको इनोवेशन का सहारा लेना होगा। आपको अपनी कंपनी में ऐसे प्रोडक्ट में सर्विस को ऐड करना होगा जो दूसरी कंपनियाँ लोगों को प्रोवाइड नहीं कर रही हैं, क्योंकि आजकल लोग एक ही चीज़ से बोर होने लगते हैं। जब आप उनके लिए कुछ नई चीज़ लेकर आते हैं तो उनका अटेंशन आपकी कंपनी की तरफ़ बढ़ने लगता है। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ़ अपने प्रोडक्ट या सर्विस में ही इनोवेशन लाना चाहिए, बल्कि आप अपने काम करने के तरीके में, अपने बिज़नेस की मार्केटिंग करने के तरीके में कुछ अलग तरह का बदलाव कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स का अटेंशन आपकी कंपनी की तरफ़ हो। छठा है ब्रांडिंग। अगर आपको दूसरी कंपनियों के कंपेयर में अपनी अलग पहचान बनानी है तो ब्रांडिंग लास्ट स्टेज है। जब मवेशियों को अपने पशुओं को दूसरे पशुओं से अलग दिखाना होता है तो वे उन पर किसी चीज़ का एक निशान बना देते हैं, जिससे झुंड में उनके पशु अलग दिखाई देते हैं। इसी तरह से मार्केट में अपनी कंपनी को दूसरी कंपनियों से अलग दिखाने के लिए आपको अपना एक लोगो डिज़ाइन करना होगा और उस लोगो को अपने प्रोडक्ट या सर्विस के साथ अटैच कर देना है। इससे आपकी कंपनी की पहचान बढ़ेगी और कस्टमर का अटेंशन भी आपकी कंपनी की तरफ़ बढ़ने लगेगा। कुछ लोग सोचते हैं कि ब्रांडिंग का मतलब एडवर्टाइजमेंट होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुछ कंपनियाँ अपनी ब्रांडिंग को बढ़ाने के चक्कर में दूसरी कंपनियों से कम प्राइस में अपने प्रोडक्ट और सर्विस मार्केट में लॉन्च कर देती हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अगर आपको दुनिया में अपना एक ब्रांड बनाना है तो कभी भी अपने प्रोडक्ट या सर्विस के साथ प्राइस में कंप्रोमाइज ना करें। इसका सबसे अच्छा एग्ज़ाम्पल एप्पल की कंपनी है, जिसने कभी भी अपने स्मार्टफ़ोन के प्राइस में कंप्रोमाइज नहीं किया, आज दुनिया भर में पॉपुलर ब्रांड के नाम से जानी जाती है। डिफरेंशिएशन को अगर आप अपने बिज़नेस में यूज़ करते हैं तो आप अपने बिज़नेस को एक सही डायरेक्शन में फुल एनर्जी के साथ आगे ले जाने में सक्सेसफुल हो सकते हैं। जब तक आप दुनिया के सामने खुद को अलग तरीके से रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, तब तक लोग आपके बारे में जानेंगे नहीं और आपका बिज़नेस ग्रो नहीं हो पाएगा।
बिज़नेस प्लान एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो किसी नए बिज़नेस से रिलेटेड सवालों के जवाब देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारा बिज़नेस क्या है, हम ये बिज़नेस क्यों कर रहे हैं, हम इसे कैसे करेंगे, एटसेट्रा। एक बिज़नेस प्लान किसी बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव्स को, उसकी स्ट्रेटेजीज को, वो किस मार्केट में काम कर रहा है और उसके फाइनेंशियल फोरकास्ट क्या है बताता है। बिज़नेस प्लान बताता है कि नए बिज़नेस का गोल क्या है और उसे कैसे अचीव किया जाएगा। बिज़नेस प्लान एक तरह से किसी बिज़नेस के गाइड या रोड मैप की तरह है जो चीज़ों को ट्रैक पर रखने में मदद करता है। ज़्यादातर बिज़नेस प्लान किसी नए वेंचर के लिए बनाया जाता है, लेकिन अगर कोई एग्जिस्टिंग बिज़नेस कुछ नया कर रहा है तो वो भी बिज़नेस प्लान बनाकर आगे बढ़ सकता है। दोस्तों, जब भी कोई इंसान नया बिज़नेस शुरू करता है तो ज़रूर उस बिज़नेस को लेकर कुछ प्लानिंग करता है। वो सोचता है कि मेरा बिज़नेस क्या होगा, मैं कहाँ से ये बिज़नेस करूँगा, मेरे कस्टमर कौन होंगे, इसमें इन्वेस्टमेंट कितनी लगेगी, हम अपने बिज़नेस की मार्केटिंग कैसे करेंगे, हमारा गोल क्या होगा। लेकिन बहुत से लोग इन चीज़ों को प्रॉपरली डॉक्यूमेंट नहीं करते। बिज़नेस प्लान दरअसल इन्हीं बातों को फॉर्मली डॉक्यूमेंट करना है। यहाँ यह भी क्लियर करना ज़रूरी है कि बिज़नेस प्लान सिर्फ़ स्टार्टअप्स ही नहीं बनाती, बल्कि एस्टेब्लिश्ड बिज़नेस भी। यह भी ध्यान रखें कि बिज़नेस प्लान में लिखी बातें पत्थर की लकीर नहीं है, समय समय पर सिचुएशन के हिसाब से बिज़नेस प्लान में चेंज किया जा सकता है। कुछ लोग सोच सकते हैं कि आखिर इसकी ज़रूरत क्या है, तो वे जान लें कि स्टडीज़ में पाया गया है कि जो बिज़नेस एक अच्छे बिज़नेस प्लान के साथ शुरू होते हैं उनके सक्सेस होने के चांसेस 30% तक बढ़ जाते हैं। बिज़नेस प्लान बनाते समय आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना होता है, उसी के बेस पर प्लान तैयार करना होता है। पहला है कि एग्जीक्यूटिव समरी, यानी अपनी पूरी प्लान के मेन पॉइंट की समरी। इसमें बिज़नेस प्लान की मेन बातें इंक्लूड होती हैं। इसमें बिज़नेस अपॉर्चुनिटी के की फीचर से लेकर फाइनेंशियल फोरकास्ट की बातें बताई जाती हैं। इसका मोटिव होता है कि बिज़नेस की बेसिक बातें एंटरप्रेन्योर्स को अच्छे से बताया जाए। अगर एग्जीक्यूटिव समरी पढ़ने के बाद कोई ये समझ लेता है कि बिज़नेस किस बारे में है और इसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहता है, तो समझिए एग्जीक्यूटिव समरी ने अपना काम कर दिया है। एग्जीक्यूटिव समरी बहुत लंबी नहीं होनी चाहिए, दो पेज बहुत हैं। साथ ही कोशिश करनी चाहिए कि ये इंटरेस्टिंग भी हो ताकि पोटेंशियल इन्वेस्टर्स इसे पढ़कर आगे इसके बारे में और जानना चाहें। दूसरी है इंट्रोडक्शन और कंपनी ओवरव्यू, यानी बिज़नेस अपॉर्चुनिटी का छोटा सा डिस्क्रिप्शन। आप कौन हैं, आप किसे क्या बेचने या ऑफ़र करने का प्लान कर रहे हैं। बिज़नेस को इस ओवरव्यू के साथ शुरू करें कि आपने बिज़नेस कब शुरू किया या कब से शुरू करने का प्लान कर रहे हैं, अब तक कितना इन्वेस्टमेंट किया जा चुका है, कितनी प्रोग्रेस हुई है, आपका बिज़नेस किस टाइप का है और किस सेक्टर में आता है। अगर आपने बिज़नेस किसी से खरीदा है तो पहले इसका मालिक कौन था और उन्होंने इससे क्या अचीव किया, इस समय का लीगल स्ट्रक्चर, आपका फ्यूचर विजन। इसके बाद अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज़ को आसान शब्दों में मार्केट में बताइए और खुद भी समझिए कि इसमें क्या अलग बात है, ये क्या बेनिफिट देता है, क्यों कस्टमर्स दूसरे सेलर्स की बजाय आपसे इसे खरीदेंगे। आप अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज़ को कैसे डेवलप करने का प्लान बना रहे हैं, क्या आपके पास कोई पेटेंट, ट्रेडमार्क या डिज़ाइन रजिस्ट्रेशन है, आपकी इंडस्ट्री के की फीचर्स और सक्सेस फैक्टर्स क्या क्या हैं, इन सभी के जवाब जानने की कोशिश कीजिए।
तीसरा है मार्केट एंड कॉम्पिटिटर्स। इस सेक्शन में आपको अपना बाजार, उसमें आपकी पोजीशन और अपने कॉम्पिटिटर्स को डिफाइन करना चाहिए। ऐसा करने के लिए आप किसी मार्केट रिसर्च जो आपने की हो का रेफरेंस दे सकते हैं। इसमें आपको यह शो करना होता है कि आपको जिस मार्केट में काम करना है उसकी आपको अच्छी समझ है और आप जरूरी ट्रेंड्स और मार्केट कंडीशंस को समझते हैं। इसमें आपको यह बताने की कोशिश करनी होती है कि कंपटीशन के बाद भी आप कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर पाएंगे और अपना बिजनेस रन कर पाएंगे। इन चीजों को चार सेक्शन में रखा जा सकता है। पहला आपका मार्केट, उसकी साइज, उसके डेवलपमेंट का इतिहास और की करंट इश्यूज। दूसरा आपका टारगेट कस्टमर बेस, वे कौन हैं और आप कैसे कह सकते हैं कि वे आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज में इंटरेस्टेड होंगे। तीसरा आपके कॉम्पिटिटर्स, वे कौन हैं, वे कैसे काम करते हैं और उनका मार्केट शेयर कितना है। चौथा है फ्यूचर, आगे चलकर इस बिजनेस में क्या बदलाव आ सकते हैं और आप उस पर कैसे रिएक्ट करेंगे। अपनी कंपैरिजन में अपने कॉम्पिटिटर की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस जानना जरूरी है और अगर आप अपने मेन कॉम्पिटिटर्स की कॉम्पिटिटर एनालिसिस करें तो और भी अच्छा होगा। चौथा है सेल्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि आप जो बेचना चाहते हैं या जो सर्विस देना चाहते हैं वो लोग क्यों लेंगे और आप उसे किस तरह कस्टमर तक पहुंचाना चाहते हैं। डिस्क्राइब करिए कि आप अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को प्रमोट और सेल करने के लिए क्या-क्या कोशिशें करेंगे। अक्सर ये किसी बिजनेस प्लान की कमजोर कड़ी होती है, इसलिए इस पर समय देना चाहिए और एक रियलिस्टिक और अचीवेबल अप्रोच अपनानी चाहिए। आप किसी तरह अपने प्रोडक्ट या सर्विस को मार्केट में पोजीशन करने का प्लान कर रहे हैं तो आप देखिए आपके कस्टमर्स कौन हैं, उन कस्टमर्स पर ध्यान दीजिए जिन्होंने आपके प्रोडक्ट या सर्विस में इंटरेस्ट दिखाया है और अपने वर्कर्स को बताइए कि आप अपने नए कस्टमर्स को कैसे अट्रैक्ट करने का प्लान कर रहे हैं। आपकी प्राइसिंग पॉलिसी क्या है, अलग अलग सेगमेंट्स के कस्टमर से आप किस तरह चार्ज लेंगे, आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस को कैसे प्रमोट करेंगे, अपने सेल्स प्रोसेस मेथड को आइडेंटिफाई कीजिए। For example, direct marketing, advertising, social media के जरिए आप अपने कस्टमर्स तक कैसे पहुंचेंगे, आप किन चैनल्स का इस्तेमाल करेंगे, आपके डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में किन पार्टनर्स की जरूरत पड़ेगी, आप अपनी सेलिंग कैसे करेंगे, क्या आपका कोई सेल्स प्लान है, क्या आपने सोचा है कि आपके लिए कौन सा सेल्स मेथड सबसे अच्छा होगा, इंटरनेट के जरिए ऑनलाइन सेलिंग, कहीं दुकान खोलकर या डोर टू डोर मार्केटिंग करके सेल करना, और क्या आपका प्रपोज्ड सेल्स मेथड आपके मार्केटिंग प्लान से मेल खाता है, और क्या आपके और आपकी टीम के पास इस मेथड के लिए जरूरी स्किल्स हैं। इन सभी सवालों के जवाब आपको पता होना चाहिए, तभी जाकर आप एक अच्छा बिजनेस प्लान तैयार कर पाएंगे। बिजनेस प्लान सिर्फ बड़े बड़े मिलियन डॉलर्स बिजनेसेस के लिए नहीं होता है, ये मीडियम साइज या स्मॉल बिजनेस के लिए भी उतना ही जरूरी है। हाँ, ये जरूर है कि स्मॉल बिजनेसेस का बिजनेस प्लान थोड़ा ब्रीफ होगा और यह भी हो सकता है कि उसमें आप कुछ सेक्शन को शामिल न कर पाए, लेकिन समझदारी इसी में है कि आप चाहे जिस साइज का बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हो, बिजनेस प्लान जरूर बनाएं।
आपने अपने बिज़नेस प्लान को तैयार तो कर लिया। अब आगे बात आती है कि आप राइट इन्वेस्टर्स कैसे चूज़ करेंगे। अगर आपने अपना स्टार्टअप शुरू किया है या शुरू करने की सोच रहे हैं और इसके लिए आपको इन्वेस्टर्स की ज़रूरत होती है जिनसे आप फंडिंग ले सकते हैं। स्टार्टअप या कोई नया बिज़नेस शुरू करने के लिए एंटरप्रेन्योर को इन्वेस्टर्स की ज़रूरत होती है, लेकिन यह बात भी उतनी ही सच है कि इन्वेस्टर को अपना पैसा लगाने के लिए किसी एंटरप्रेन्योर की ज़रूरत भी होती है, यानी दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। बिज़नेस के लिए इस बात को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि इन्वेस्टर अपने पैसे से पैसा बनाना चाहता है। आप उसे अपनी ज़रूरत बताने की जगह अगर उसकी ज़रूरत पर होमवर्क करेंगे तो फंडिंग मिलने में दिक्कत नहीं आएगी। लेखक ने इन्वेस्टर्स को चूज़ करते समय कुछ बातों को ध्यान में रखने को कहा है, जिन्हें हर एक एंटरप्रेन्योर को फॉलो करना चाहिए। जिनमें पहला है बैकग्राउंड, यानी इन्वेस्टर्स आपकी कंपनी और आपके बिज़नेस के बारे में कितना जानते हैं। इन्वेस्टर्स केवल उसी बिज़नेस में पैसे लगाते हैं जिसके बारे में उन्हें जानकारी होती है। जैसे अगर किसी इन्वेस्टर ने खेती और बागबानी का काम किया है तो वो किसी टेक्नोलॉजी स्टार्टअप में पैसे लगाने के लिए जल्दी तैयार नहीं होगा। तो ऐसे लोगों से मिलिए जो आपके बिज़नेस और पॉसिबिलिटी के बारे में जानते हो, तभी वो आपके प्रपोजल का सही एस्टिमेट बना पाएँगे। दूसरा है पास इन्वेस्टमेंट। आपको यह भी पता होना चाहिए कि इससे पहले इन्वेस्टर्स ने किन कंपनियों में इन्वेस्ट किया है। ज़्यादातर देखा गया है कि वो पहले जिन कंपनियों में इन्वेस्ट कर चुके हैं, आगे भी वे उससे मिलती जुलती कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे। इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। इसके अलावा सही जगह पर सही इंसान से मिलना भी ज़रूरी है। यानी आप ऐसी कंपनी में पहुँच गए तो ये इन्वेस्टर्स आपके बिज़नेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको यह पता करना भी ज़रूरी है कि यहाँ वो कौन इंसान है जो आपके प्रपोजल में इंटरेस्ट ले सकता है। तीसरा है इन्वेस्टमेंट स्टेटस, यानी आप जिस इन्वेस्टर के पास जा रहे हैं, क्या वो नई या छोटी कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं? क्या उनका कोई ऐसा क्राइटेरिया है कि कंपनी की इनकम को बढ़ाने को लेकर उनकी कोई मांग हो? इन्वेस्टर का प्रपोजल ले जाने से पहले इस बात को जान लेना ज़रूरी होता है। जब तक आपका इन्वेस्टर्स आपकी कंपनी की पॉलिसी और उसकी इनकम से सेटिस्फाइड नहीं होता है, तब तक वो आपकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता है। चौथा है साइज़ ऑफ़ इन्वेस्टमेंट। आपको पता होना चाहिए कि आपको अपना बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए कितना पैसा चाहिए। इसके लिए बिज़नेस और एक्सपेंशन का सॉलिड प्लान आपके पास होना चाहिए। आपको उन्हें बताना पड़ेगा कि आपको इतने पैसों की ज़रूरत क्यों है और इन पैसों का आप करेंगे क्या। पांचवा है एक्सपेक्टेड प्रॉफिट। कोई भी यूँ ही पैसा नहीं दे देता है। आपको पता होना चाहिए कि इन्वेस्ट के बदले में इन्वेस्टर्स आपके बिज़नेस से कितना प्रॉफिट पाने की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। क्या आप अपने बिज़नेस से इन्वेस्टर्स को उनकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से रिटर्न दे पाएँगे? दूसरी बात यह कि वो अपने इन्वेस्ट पर कब से रिटर्न पाने का एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आपने क्या सोचा है कि आपका बिज़नेस कब से प्रॉफिट में आ जाएगा? ये सारी बातें पहले दिन ही क्लियर हो जानी चाहिए। इसकी अगर आप पहले से तैयारी कर लेंगे तो किसी पोटेंशियल इन्वेस्टर के साथ मीटिंग का रिज़ल्ट ज़रूर पॉजिटिव होगा। ये याद रखिए, आप चाहे जितने काबिल हो, आपका आइडिया कितना भी बढ़िया क्यों ना हो, लेकिन पैसे जुटाना आसान नहीं है। लेकिन सही इंसान के साथ मीटिंग करने पर आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। याद रखिए, अगर आपको इन्वेस्टर्स की तलाश है तो उन्हें भी आपकी तलाश है।
एक ऑर्गेनाइजेशन का जन्म होना क्रिएटिव प्रोसेस होता है और इसको शुरू करने वाले लोग भी क्रिएटिव होते हैं। अपना खुद का बिज़नेस शुरू करना एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है जिसे सक्सेस बनाने के लिए टाइम, पेशेंस और प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। एक बिज़नेस के मालिक होने के कई फ़ायदे हैं, जैसे आप खुद के बॉस बन जाओगे, अपने बिज़नेस को अपनी मर्ज़ी से हैंडल कर सकोगे। कुछ लोगों का मानना है कि एक सक्सेसफुल बिज़नेस बनाने के लिए एक ग्रेट आइडिया का होना ज़रूरी है, लेकिन इन लोगों का ऐसा मानना बिल्कुल गलत है, क्योंकि एचपी कंपनी जिसका पूरा नाम हेवलेट पैकर्ड है, उन्नीस सौ उनतालीस में दो दोस्तों ने मिलकर एक किराए के गैराज में एक कंपनी की नींव रखी। इन दो दोस्तों के नाम है विलियम हेवलेट और डेविड पैकर्ड। दोनों ही स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से 1935 में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त कर चुके थे। खास बात यह है कि इस कंपनी का नाम दोनों ने टॉस करके रखा था। ऐसा हुआ कि कंपनी का नाम रखते हुए दोनों दोस्तों के बीच एक डील हुई, जिसके अनुसार टॉस जीतने वाले का सरनेम को कंपनी के नाम में पहले रखा जाएगा और टॉस विलियम हेवलेट ने जीती। इसलिए हेवलेट पहले और पैकर्ड बाद में कंपनी के नाम में आता है। साल 2001 में विलियम हेवलेट की और 1971 में डेविड पैकर्ड की डेथ हो गई। इसके बाद भी ये कंपनी नहीं रुकी और अपना सफ़र जारी रखा और ये आज एक बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है। कुछ लोग जल्दबाजी में स्टार्टअप शुरू तो कर देते हैं, लेकिन आगे चलकर उन्हें अपने स्टार्टअप को बंद करना पड़ता है। इसके पीछे का रीजन है बिज़नेस ओवरहेड, यानी किसी भी बिज़नेस को चलाने के लिए होने वाली इन्वेस्टमेंट। ऐसा तो है नहीं कि आप अकेले ही बिज़नेस को चला पाएँगे, इसके लिए आपको वर्कर्स की ज़रूरत होगी। साथ ही जो प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं उसके लिए कच्चे माल की ज़रूरत भी आपको होगी। इसमें आपको सोच समझकर इन्वेस्टमेंट करना होता है। जो कंपनियाँ बैंकरप्ट होती हैं उनके पीछे का कारण ओवरहेड ही है। अगर आप एक फोकस ऑर्गेनाइजेशन को बिल्ड करना चाहते हैं तो आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि उसकी नींव मज़बूत हो, यानी बिज़नेस प्लान अच्छा होना चाहिए। जिस तरह से एक मज़बूत नींव पर बना हुआ मकान काफ़ी समय तक चलता रहता है, जबकि एक कमज़ोर नींव पर बना मकान कुछ ही समय बाद टूट जाता है, ठीक उसी तरह से अगर आप अपने बिज़नेस को लंबे समय तक मार्केट में रखना चाहते हैं तो अपने बिज़नेस की नींव यानी कि अपने प्लान को अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करना सीख जाएँ। इसके अलावा आपका focus organisation top management vision का पार्ट होना चाहिए। आपको अपने बिज़नेस में छोटी से छोटी मिस्टेक को ध्यान में रखते हुए काम करना पड़ेगा। टॉप मैनेजमेंट विजन में आपको अपने बिज़नेस में क्वालिटी को मेंटेन करना होगा। इसके साथ ही एक अच्छी लीडरशिप रखनी होगी। जब आप कोई नया बिज़नेस शुरू करते हैं तो आपके सामने सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि आप किस तरह से अपने कॉम्पिटिटर को बीट करें ताकि उनके कस्टमर्स भी आपसे जुड़ने लगें। इसके लिए सबसे पहले आपको मार्केट का एनालिसिस करना पड़ेगा और फिर कॉम्पिटिटर के प्लान को मॉडिफाई करके अपने बिज़नेस में ऐड करना पड़ेगा। फोकस ऑर्गेनाइजेशन को बिल्ड करने का सबसे अच्छा तरीका है ऑर्गेनाइजेशन कल्चर। अपने बिज़नेस में कभी कभी कैजुअल एटीट्यूड को इंपॉर्टेंस देना होता है ताकि वर्क प्लेस में एम्प्लॉइज की एफिशिएंसी बढ़ाई जा सके। 1960 में सर डगलस मैकग्रेगर ने एक स्टडी में यह पाया कि वर्क प्लेस में अच्छे रिज़ल्ट पाने के लिए स्ट्रेस, पनिशमेंट और रिवार्ड्स की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग बिना किसी इंसेंटिव्स के भी मोटिवेटेड रहते हैं काम करने के लिए। साथ ही उन्होंने यह भी देखा कि वर्कर्स और रिसर्चर्स अपने कामों में किन चीज़ों पर फोकस कर रहे हैं, जिससे ओवरऑल प्रोडक्टिविटी बढ़ जा रही है। उससे उन्हें अपनी कंपनी के लिए सबसे ज़्यादा अचीव करने में हेल्प मिली।
ये कल्चर धीरे धीरे इवॉल्व हो रही है और इसे लार्जर कंपनीज़ अपना रहे हैं ताकि वो स्टार्टअप्स के हाई माइंड को कैप्चर कर सकें। इसी कल्चर को आगे बढ़ाते हुए गूगल ने पिछले कुछ सालों में ऐसे कई कंपनीज़ खरीद लिए हैं जिसमें उन्हें लगा कि आने वाले समय में अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। इसके साथ ऐसे कल्चर से एम्प्लॉइज को काम करते समय कोई स्ट्रेस नहीं होता है और वो अपना अच्छा प्रोडक्टिविटी कंपनी को दे सकते हैं, वो ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं, जिससे वो मन लगाकर अपना काम कर सकते हैं। बिल्डिंग ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस को जानने के बाद अब हम बात करते हैं कस्टमर्स रिलेशंस की। दुनिया भर में जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर हैं, उन सभी को कस्टमर के इंपॉर्टेंस के बारे में अच्छे से पता है। एंटरप्रेन्योर्स की सक्सेस उनके कस्टमर से ही डिसाइड होती है। अगर आपके कस्टमर ही आपसे नाराज़ हो जाते हैं तो आपका बिज़नेस किसी काम का नहीं रहता। इसलिए किसी भी बिज़नेस के अंदर कस्टमर की खुशी सबसे ज़रूरी होती है। आप जितना ज़्यादा अपने कस्टमर को खुश रखते हैं, आपको उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है। आपके पास एक कस्टमर बहुत सारे कस्टमर लेकर आ सकता है और इस तरह से आपका बिज़नेस बहुत जल्दी फैल जाता है। अगर आप सोच रहे हैं कि किसी से ज़्यादा पैसे वसूलने से आप बिज़नेस के अंदर सक्सेस हो सकते हैं तो आपकी सोच गलत है। हो सकता है कुछ कस्टमर से आप ज़्यादा पैसा वसूल कर खुश हो जाएँ, लेकिन जैसे ही उनको इस बारे में जानकारी होती है, वो आपके पास आना ही बंद कर देंगे। अब सवाल यह उठता है कि आखिर हम कस्टमर को लंबे समय तक हमारे साथ जोड़कर कैसे रख सकते हैं? इसके लिए लेखक ने कुछ टिप्स शेयर की हैं, जिन्हें हर एक एंटरप्रेन्योर को फॉलो करना चाहिए। सबसे पहली टिप्स है हमेशा कस्टमर के साथ अच्छा व्यवहार करें। अगर आप चाहते हैं कि आपका कस्टमर आपसे लंबे समय तक जुड़ा रहे तो आपको उनके साथ अच्छा व्यवहार करना होगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कस्टमर से बातचीत करते समय ऐसा बिहेव करते हैं जैसे कि उन्हें कस्टमर की ज़रूरत ही नहीं है, बल्कि कस्टमर को उनकी ज़रूरत है। अब आप एक बात सोचिए कि कोई भी कस्टमर आपके पास कोई प्रोडक्ट लेने के लिए आया है, जब आप उससे अच्छे से बात नहीं करेंगे तो वो क्यों आपके दुकान से उस प्रोडक्ट को खरीदेगा? क्योंकि कस्टमर फ्री में तो आपसे कोई प्रोडक्ट खरीद नहीं रहा है, उसके बदले में आपको पैसे देने वाला है तो आपकी दादागिरी क्यों सहन करेगा? इससे अच्छा मार्केट में बहुत सारी शॉप है, जहाँ से वो उस प्रोडक्ट को खरीद सकता है। दूसरी टिप है कस्टमर के साथ विश्वास और रिश्ते मज़बूत करें। अगर आप अपने कस्टमर्स के साथ अच्छा रिलेशनशिप रखते हैं तो वे अपनी जरूरतों को समझने के लिए और उस बेस पर अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए आपसे बेस्ट प्रोडक्ट और अच्छी सर्विस की उम्मीद करते हैं और इसके लिए आप पर भरोसा भी करते हैं। कभी भी अपने मन मुताबिक कमीशन पर अपने कस्टमर्स को प्रोडक्ट सेल करने की कोशिश न करें। ऐसा करके आप अपने कस्टमर के साथ अपने रिश्ते खराब कर लेंगे। अगर आप अपने कस्टमर का विश्वास हार जाते हैं तो फ्यूचर में वो कभी आपसे दोबारा प्रोडक्ट नहीं खरीदने वाले हैं। कस्टमर को लंबे समय तक जोड़े रखने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप उनका विश्वास जीतें और उनसे एक अच्छा रिश्ता बनाएँ। तीसरी टिप है कि आप जितना भी दे सकते हैं, उससे ज़्यादा का कभी कस्टमर से प्रॉमिस न करें। अगर आप प्रोडक्ट या सर्विस को गलत तरीके से प्रेजेंट करते हैं तो आपके पास सिर्फ़ खराब रिव्यू और कस्टमर्स की शिकायतें ही रह जाएँगी और आप अपनी कम्युनिटी और कस्टमर का विश्वास खो देंगे। हमेशा एक बात याद रखें कि आप जो प्रोडक्ट या सर्विस बेच रहे हैं, आपको उनके फीचर्स, बेनिफिट्स और लिमिटेशंस के बारे में पता होना चाहिए और हर समय फ़ायदे के बारे में ही न सोचें।
चौथा टिप है, कस्टमर्स का बार बार आना एक सक्सेसफुल बिज़नेस की शुरुआत है। जो कस्टमर आपसे रेगुलर प्रोडक्ट या सर्विस लेते हैं, उनके लिए आपको समय समय पर ऑफ़र देने चाहिए और उनसे कांटेक्ट में रहना चाहिए। रेगुलर कस्टमर्स में से कोई कस्टमर आपसे प्रोडक्ट लेने नहीं आ रहा है तो फ़ोन पर उनका हाल चाल लेते हुए बात करें। उनसे कहें कि सर जी, बड़े दिन हो गए, आपके दर्शन नहीं हुए। इससे कस्टमर खुश हो जाएगा और बार बार वो आपकी शॉप पर प्रोडक्ट खरीदने के लिए आएगा। अगर कोई कस्टमर आपके पास आता है और आपसे कोई प्रोडक्ट खरीदता है तो आपको जाते समय उनका धन्यवाद करना चाहिए। जहाँ तक हो सके आप कस्टमर का नाम याद करने की कोशिश करें, ताकि जब वो अगली बार आए तो आप उन्हें सरनेम के साथ बोलें, जिससे कस्टमर को भी सुनने में अच्छा लगे। बिज़नेस में पैसा कमाना सब जानते हैं, लेकिन पैसों का मैनेजमेंट करना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो सभी बिज़नेस में सक्सेस होने का सबसे बड़ा फैक्टर मनी मैनेजमेंट को मानते हैं। क्योंकि आज के समय में बिज़नेस में कोई भी ऐसा काम नहीं रहता है जिसके लिए पैसों की ज़रूरत नहीं होती है। इसलिए जब तक एंटरप्रेन्योर्स को पैसों का मैनेजमेंट करना नहीं आएगा, तब तक वे अपनी कंपनी को अच्छे से नहीं संभाल पाएँगे। लेखक ने एंटरप्रेन्योर्स को बिज़नेस में मनी मैनेजमेंट के कुछ टिप्स फॉलो करने के लिए कहा है। ये उनका पर्सनल एक्सपीरियंस है, जिसे उन्होंने अपनी कंपनी माइंड को ग्रो करने के लिए इस्तेमाल किया था। एक एंटरप्रेन्योर बनने के लिए आपको चार चीज़ें हमेशा याद रखनी चाहिए। पहली है, आपको पैसे से प्यार करना चाहिए। जब तक आप में पैसे कमाने की इच्छा नहीं होगी, तब तक आप किसी भी बिज़नेस को पूरे डेडिकेशन के साथ नहीं कर पाएँगे। दूसरा है, आपको पैसों को लेकर एक्साइटेड होना चाहिए, इसलिए आप अपने मन में कुछ भी इमेजिन कर सकते हैं। तीसरा है, आपको पैसे की रिस्पेक्ट करना आना चाहिए। इससे आपको यह फ़ायदा होगा कि आपको खर्च करने का डिसिप्लिन समझ में आ जाएगा। चौथा, आपको अपने पैसे के खर्च का पूरा रिकॉर्ड तैयार करना होगा कि कहाँ पर आपने कितना पैसा खर्च किया है। एंटरप्रेन्योर को पैसों का मैनेजमेंट करने के लिए बजट तैयार करना चाहिए। उसी के हिसाब से अपने बिज़नेस को रन करें। कुछ नए एंटरप्रेन्योर्स बजट बनाना छोड़ देते हैं और वे सोचते हैं कि बिना बजट बनाए ही वे अपने पैसे को मैनेज कर लेंगे, लेकिन ये इंपॉसिबल है, क्योंकि बिज़नेस के स्टार्टिंग में पैसों की कमी होती है। आपको अपने बिज़नेस में एक एक पैसा सोच समझकर इन्वेस्ट करना होता है। मान लीजिए आप पूरे महीने मेहनत और लगन से काम करते हैं, लेकिन सैलरी अगले महीने देने के लिए बोल दिया जाता है, कैसा महसूस होगा आपको? इसी तरह आप अपने बिज़नेस में जहाँ से माल उठाते हैं, वहाँ पर समय से पेमेंट करना ज़रूरी हो जाता है। अगर आपने अपने बिज़नेस में अपने साथ कोई वर्कर रखा हुआ है तो उसे समय पर सैलरी देना भी ज़रूरी होता है। ऐसा करने से किसी के मन में कोई काम करने को लेकर नेगेटिव थॉट नहीं बनेंगे और आपका बिज़नेस तेज़ी से ग्रो होगा। जब एक बार आप पैसों का मैनेजमेंट करना सीख लेते हैं, इसके बाद बारी आती है ब्रांड बिल्डिंग की। आप कोई भी काम करते हैं, चाहे ऑफलाइन करते हैं या ऑनलाइन, ब्रांड की बात अगर करें तो यह सबके लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऑनलाइन ब्रांड की बात करें तो आप एक मार्केटिंग कंपनी चलाते हैं या फिर कोई यूट्यूब चैनल चलाते हैं, तो यहाँ पर आप सबसे एक टाइटल पूछा जाता है। यह टाइटल क्या होता है? टाइटल आपके वेबसाइट का या फिर आपके चैनल का एक नाम होता है, जो कि आपके चैनल का ब्रांड होता है। इसलिए आप जब भी कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन काम करते हैं तो कोई आपके सामान से आपको जाने या ना जाने, लेकिन आपके नाम से ज़रूर जान जाता है।
एग्ज़ाम्पल के लिए अगर आप कोई दुकान खोलते हैं तो उस दुकान का भी आप एक नाम रखते हैं कि आपकी दुकान का क्या नाम है। और जब भी लोग आपके यहाँ से कोई सामान लेते हैं या फिर किसी दूसरे को आपके यहाँ से सामान लेने की सलाह देते हैं तो आप अपनी दुकान का जो नाम रखते हैं, वो नाम सबसे पहले आता है कि उस दुकान से सामान लेकर आओ। इसलिए अगर आप बिज़नेस में सक्सेस होना चाहते हैं तो आपको अपने ब्रांड को बिल्ड करना होगा। दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल कंपनियाँ हैं, उनको उनके ब्रांड के नाम से जाना जाता है। एग्ज़ाम्पल के लिए एप्पल कंपनी अपने ब्रांड से दुनिया भर में फ़ेमस है। अब सवाल ये उठता है हम ब्रांड को कैसे बिल्ड कर सकते हैं? इसके लिए हमें अपने बिज़नेस में कौन सी स्ट्रेटेजी अपनानी होगी? लेखक ने ब्रांड को बिल्ड करने की तीन स्ट्रेटेजी बताई है, जिसे हर एक एंटरप्रेन्योर को फॉलो करना चाहिए। सबसे पहले है प्रोग्रेस। इसे हम एग्ज़ाम्पल से समझते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो क्या आप किसी ऐसे टीचर से पढ़ना चाहेंगे जिसको किसी सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज ही ना हो, या फिर क्या आप ऐसे डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेना चाहोगे जिसको कुछ जानकारी ही ना हो? क्या आप ऐसे कुक से खाना बनवाना चाहोगे जिसको खाना बनाना ही ना आता हो? नहीं ना। आप इस बुक समरी को भी इसीलिए सुन रहे हो क्योंकि आपको यह विश्वास है कि इससे आपको बिज़नेस को बिल्ड करने की अच्छी जानकारी मिलेगी। चाहे कोई कंपनी हो या फिर कोई इंडिविजुअल हो, एक ब्रांड को बनाने के लिए प्रोग्रेस बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि लोग आप पर भरोसा तब करेंगे जब आप प्रोग्रेस करेंगे। आपने कई बार देखा होगा कि डॉक्टर बहुत सारे होते हैं, लेकिन नाम किसी एक का होता है। वकील बहुत सारे होते हैं, लेकिन नाम किसी एक का ही होता है। उसी तरह से आपको अपना ब्रांड बनाने के लिए पहले अपना प्रोग्रेस लोगों को दिखानी होगी। दूसरा है एक्सप्रेस, यानी आपको अपने ब्रांड को बिल्ड करने के लिए लोगों के बीच में आना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोगों तक पहुँचेंगे नहीं, लोग आपको जानेंगे नहीं, तो आपका ब्रांड बनेगा कैसे? अगर मान लीजिए कि आपने एक ब्रांड बनाया लेकिन उसको लोगों तक नहीं पहुँचाया, तो क्या वो ब्रांड एक ब्रांड रह जाएगा? नहीं, क्योंकि अपने ब्रांड को बिल्ड करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है लोगों से मिलना, लोगों तक अपनी पहुँच को बढ़ाना। इसलिए आपको हमेशा लोगों के साथ एक्सप्रेस होना पड़ेगा, लोगों के साथ मिलना पड़ेगा, तब जाकर आपकी एक पहचान बनेगी। तीसरा है इन्वेस्ट, यानी कि अगर आपको अपने ब्रांड को अच्छी तरह से बिल्ड करना है तो इसके लिए आपको इन्वेस्ट करना भी ज़रूरी है। कोई भी कंपनी अपने ब्रांड को बिल्ड करने के लिए, उसे लोगों तक पहुँचाने के लिए, लोगों को याद रखने के लिए अपने ब्रांड के ऊपर कुछ ना कुछ पैसों का इन्वेस्ट ज़रूर करती है, क्योंकि जब तक आप इन्वेस्ट नहीं करेंगे तब तक लोगों को बार बार वो दिखाई नहीं देगा, तो लोग आपके ब्रांड को कैसे याद रखेंगे? ऐसा नहीं है कि आपको अपने ब्रांड पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है। आप अपनी सेविंग का दो परसेंट से पांच परसेंट तक इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपका ब्रांड लोगों के सामने आए और लोग आपके ब्रांड को याद रख सकें। अगर आप अपने ब्रांड को बिल्ड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटी को डेवलप करने की ज़रूरत है। तभी आप अपनी नॉलेज, एक्सपीरियंस को सही तरीके से डिलीवर कर सकते हैं। लीडर की तरह अपने नेचर में चेंज लाएँ, भीड़ से अलग खुद की पहचान बनाने के लिए नए आइडियाज़ के साथ आगे बढ़ना होगा। इस तरह लोगों को आपकी इमेज के बारे में पता चलेगा।
इसके साथ ही अपनी नॉलेज को भी बढ़ाएँ और अपने फ़ील्ड में ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस गेन करने के बारे में सोचें। आप में जो कैपेसिटी है, उनके लिए खुद को thanks बोलें, क्योंकि इन्हीं ने आपको अलग पहचान दिलाने में आपकी हेल्प की है। वहीं दूसरी ओर अगर आप खुद को सही नहीं समझेंगे तो लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आप में जुनून नहीं रहेगा और करियर में आप किसी भी तरह का रिस्क लेने से डरने लगेंगे। इसलिए खुद को दूसरों से कम मत समझिए। हर इंसान में कुछ अलग तरह की खासियत होती है। यही खासियत ब्रांड को बिल्ड करने में हेल्पफुल रहती है। कोई भी बिज़नेस करने से पहले एक आइडिया डेवलप किया जाता है कि हमें किस तरह का बिज़नेस करना है। उसके बाद उस आइडिया को एग्जीक्यूट किया जाता है, जिसके लिए बहुत सारे फंड की ज़रूरत होती है। तो पहले स्टेज में हमें अपने अच्छे दोस्त, फैमिली और रिलेशनशिप से पैसों को मैनेज करना होता है और जब धीरे धीरे हमारा बिज़नेस ग्रो होने लगता है तो मार्केट में वेंचर कैपिटल जैसे बहुत फंड हैं जिनमें हमें पैसा लेना है। इसी तरह मार्केट में भी ऐसे बहुत सारे फंड अवेलेबल हैं जिनको हम अपने बिज़नेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बदले हमें उन्हें इंटरेस्ट रेट पे करना होता है और ये जो प्रोसेस रहता है वो आइडिया से लेकर आईपीओ तक का रहता है। जब हम आइडिया को रियलिटी में चेंज करते हैं तो हमें बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना होता है, पैसों का भी मैनेजमेंट करना होता है। ऐसा नहीं है कि हम एक ही ब्रांच से आईपीओ तक चले जाएँगे, इसके लिए हमें बहुत सारे ब्रांच ओपन करने होते हैं। डिफरेंट स्टेट में अपने बिज़नेस को बड़ा करने के लिए बहुत सारे बिज़नेस हैं जो फंडिंग नहीं कर पाते हैं, जिसके चलते उनके बिज़नेस मॉडल फेल हो जाते हैं। मान लीजिए आपने अपने बिज़नेस के लिए फैमिली से या फिर अपने रिलेशन के लोगों से पैसों का मैनेजमेंट कर लिया है, या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन ने आपको फंडिंग दे दी है, तब आपका अगला स्टेप होगा आईपीओ का। तो आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। जब आप कंपनी को बड़े लेवल पर ले जाने की सोचते हैं और कुछ बड़ा इन्वेस्टमेंट करने की सोचते हैं तो आप लोगों से फंडिंग इकट्ठा करते हैं। किसी भी कंपनी को खुद का आईपीओ लॉन्च करने के लिए सबसे पहले सेबी के पास जाना होता है। वहाँ पर कंपनी को अपने बिज़नेस आइडिया और बिज़नेस से जुड़े डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करवाना होता है। सेबी आपकी कंपनी के बिज़नेस मॉडल को अच्छे से वेरीफाई करती है। जब उसे लगता है कि आपकी कंपनी आईपीओ के लिए एलिजिबल है तो आपको आईपीओ लॉन्च करने का अप्रूवल मिल जाता है। आप अपनी कंपनी का आईपीओ लॉन्च करने के लिए लोगों से फंडिंग ले सकते हैं और उस फंडिंग की मदद से आप अपनी कंपनी को बड़े लेवल पर ले जा सकते हैं। इस तरह आपको किसी भी बिज़नेस में आइडिया से लेकर आईपीओ तक का सफ़र तय करने के लिए इन प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। प्रॉब्लम और एडवर्सिटी को हर एक एंटरप्रेन्योर को फेस करना होता है। जब तक एंटरप्रेन्योर्स एडवर्सिटी का सामना नहीं कर लेते, तब तक वे सक्सेस की ओर नहीं बढ़ सकते। एग्ज़ाम्पल के लिए दुनिया के सबसे अमीर एंटरप्रेन्योर में से एक बिल गेट्स अपनी पहली कंपनी ट्रेफ ओ डेटा को सक्सेसफुल कंपनी नहीं बना पाए, क्योंकि वो इस कंपनी के प्रोडक्ट की टेक्निकल प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाए थे, जिसके चलते उनकी कंपनी फेल हो गई थी। लेकिन उन्होंने इस कंपनी के फेलियर से बहुत सी चीज़ें सीखी। उन सभी को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में यूज़ किया।
बिल गेट्स अपनी इस कंपनी को सक्सेसफुल बनाने के पीछे अपनी फेलियर कंपनी ट्रेफ ओ डेटा को क्रेडिट देते हैं। दूसरा एग्जाम्पल रिचर्ड ब्रैंसन का है, जिन्हें डिसलेक्सिया जैसी डेंजरस बीमारी थी। इस बीमारी में इंसान वर्ड्स को गलत तरीके से पढ़ता है और सीधे अक्षरों को उल्टा लिखते हैं। इसी के चलते रिचर्ड ब्रैंसन अपने क्लास के सबसे कमजोर स्टूडेंट रह चुके थे, लेकिन उनमें एक जुनून था जो उन्हें आगे बढ़ाने में काफी हेल्पफुल रहा। जब उन्होंने अपना पहला स्टार्टअप शुरू किया तो उन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था, लेकिन उन्होंने हर मुश्किल से कुछ ना कुछ सीखा, जिसका नतीजा यह रहा कि आज वो 400 से भी ज्यादा अलग अलग टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनियों के मालिक हैं और वो यूनाइटेड किंगडम के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं। लेखक ने एडवर्सिटी को फेस करने के फाइव प्रिंसिपल्स के बारे में बताया है, जिसे हर एक एंटरप्रेन्योर को जानना चाहिए, जिसमें सबसे पहला है पॉजिटिव एटीट्यूड को मेंटेन करके रखें और लाइफ में फेलियर से सीखते रहें। जब तक कोई इंसान बिजनेस में फेलियर को फेस नहीं करता है, तब तक उसमें आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं आती है, क्योंकि फेलियर हमें बहुत कुछ सिखाता है। अगर फेलियर से सीख लेके उसे अपने बिजनेस में यूज करें तो 100% चांस है कि हम सक्सेस हो जाएँगे। दूसरा है कि लोगों के साथ रिलेशनशिप बिल्ड करना। एडवर्सिटी एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एक अकेला इंसान उसे फेस नहीं कर सकता। दुनिया में आप जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स को देखेंगे, उनमें आपको एक चीज कॉमन मिलेगी कि जब भी वो किसी मुश्किल सिचुएशन का सामना करते हैं तो वे अपने फ्रेंड और एडवाइजर से हेल्प लेने में डरते नहीं हैं, जो कहीं ना कहीं उन्हें मुश्किल सिचुएशन से बाहर निकालने में उनकी हेल्प करता है। तीसरा है फील्ड में एक्सपर्ट लोगों पर विश्वास करना। दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हैं, वे अपना काम ऐसे लोगों को देते हैं जो उस फील्ड में मास्टर होते हैं। अगर फ्यूचर में कभी भी उन्हें एडवर्सिटी का सामना करना पड़ता है तो एक्सपर्ट की मदद से जल्दी से वे उस सिचुएशन को अपने काबू में कर लेते हैं। चौथा है अपने हेल्थ को फर्स्ट प्रायोरिटी देना। दुनिया में अनहेल्दी और अनबैलेंस्ड लोग सबसे आसानी से एडवर्सिटी के शिकार हो जाते हैं। स्मार्ट एंटरप्रेन्योर हमेशा रेस्ट, आउटसाइड फिजिकल एक्टिविटी, यहां तक कि मेडिटेशन तक के लिए भी टाइम निकालते हैं। वीक में सातों दिन 20 घंटे काम करना किसी भी एडवर्सिटी से छुटकारा पाने का उपाय नहीं है। पांचवा है कि अपनी स्ट्रेंथ पर फोकस करके रेजिलियंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जब तक आप मुश्किल कामों को करना नहीं सीखेंगे, तब तक आपको हर काम आसान ही लगेगा, क्योंकि आप जो काम कर रहे हैं उसमें आपको किसी भी तरह का एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं रहती है। सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स का मानना है कि जब तक आप अपनी लाइफ में किसी काम को लेकर रिस्क नहीं लेते हैं, तब तक आप उस काम को लंबे समय तक नहीं कर पाएंगे और ना ही उस काम से जो रिजल्ट आएगा उससे खुश होंगे। इसलिए एक एंटरप्रेन्योर को इतना फ्लेक्सिबल होना चाहिए कि वो हर सिचुएशन को हैंडल कर सके। सक्सेस सभी को नजर आती है, फेलियर कहीं अंधेरे में गुम हो जाता है। ये बात स्टार्टअप के बारे में भी एकदम सच है। डेटा बताते हैं कि 90% स्टार्टअप फेल होकर बंद हो जाते हैं और सिर्फ 10 में से एक स्टार्टअप ऐसा होता है जिसे आप सक्सेस कह सकते हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि ज्यादातर स्टार्टअप फेल क्यों हो जाते हैं?
इसकी सबसे बड़ी वजह है कि स्टार्टअप शुरू करने से पहले रियल सिचुएशन का सही अंदाज़ा नहीं लगा पाते हैं। कहते हैं कि किसी भी बिज़नेस को शुरू करने से पहले उसकी सभी अच्छी बातें पता चल जाती हैं, जबकि बिज़नेस को शुरू करने के बाद उसके सभी चैलेंजेस या कमियाँ पता चलती हैं। ऑप्टिमिस्ट होना अच्छा है, क्योंकि उसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता। लेकिन स्टार्टिंग में फेलियर के लिए तैयार रहना भी ज़रूरी है। इसका यह मतलब नहीं कि आप हार मान लें, इसका मतलब यह है कि आप स्टार्ट में मेहनत करने के लिए तैयार हो जाइए। लेखक स्टार्टअप के फेल होने के पीछे के कुछ रीजन बताते हैं। सबसे पहला रीजन है कि सारा काम एम्प्लॉय पर छोड़ देना। स्टार्टअप फेलियर का सबसे बड़ा कारण यह है कि एंटरप्रेन्योर्स खुद काम नहीं करना चाहते और वे काम का सारा बोझ टीम पर छोड़ देते हैं। शुरुआत के दिनों में पूरी टीम मिलकर काम करती है, लेकिन कुछ समय बाद एंटरप्रेन्योर्स काम करना बंद कर देते हैं और अपनी टीम से उम्मीद करने लगते हैं कि वे लोग सारा काम करें। एलन मस्क ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वे नहीं चाहते कि काम का सारा बोझ उनकी टीम पर हो और वो खुद कहीं छुट्टियाँ मना रहे हों। हर एंटरप्रेन्योर को इससे यह सीख लेनी चाहिए कि स्टार्टअप आपका है, आइडिया आपका है, तो मेहनत भी आपकी ही होनी चाहिए। आप सारा काम टीम पर नहीं छोड़ सकते। दूसरा रीजन है स्कार्स ऑफ़ मनी। ज़्यादातर स्टार्टअप पैसों की कमी के कारण फेल हो जाते हैं। पैसों के बिना बिज़नेस नहीं चल सकता, लेकिन हमें खर्च के हिसाब से पैसों का मैनेजमेंट करना होगा। ज़्यादातर स्टार्टअप अपने बिज़नेस पर इतना ज़्यादा खर्च कर देते हैं और बाद में उन्हें अपने खर्च के हिसाब से रिटर्न नहीं मिलता। अगर आपके पास अपने बिज़नेस को ग्रो करने के लिए पैसे नहीं हैं तो ऐसा स्टार्टअप अपने आप ही फेल हो जाता है। स्टार्टअप में आपको सीखने, एक्सपेरिमेंट करने और अपने प्रोडक्ट में सुधार करने की ज़रूरत होती है और इसके लिए पैसों की ज़रूरत होती है। बिज़नेस के लिए आप मार्केट से चाहे जितना भी पैसा इकट्ठा क्यों ना कर लें, लेकिन आपको अपने खर्चे और आमदनी का सही मैनेजमेंट नहीं रखना आता है तो सब बेकार है। तीसरा रीजन है बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करना। कोई भी स्टार्टअप रातों रात सक्सेसफुल नहीं बन जाता है, ना ही यह कोई जादू से बनता है। स्टार्टअप को लॉन्च करने से पहले आपको पहले कुछ नंबर्स को पता करना होगा। ज़्यादातर लोग स्टार्टअप शुरू करते ही ये सोचने लग जाते हैं कि उनके पास पैसों की बारिश होने लगेगी। यही ओवर कॉन्फिडेंस उन्हें ले डूबता है। जब आपकी एक्सेप्टेंस आपके अकॉर्डिंग पूरी नहीं होती तो आप डिमोटिवेट हो जाते हैं। विजन और मिशन किसी भी बिज़नेस का फ्यूचर है। अगर आपके पास अच्छा विजन और मिशन स्टेटमेंट नहीं है तो आप एक अच्छी टीम नहीं बना सकते। स्टार्टअप शुरू करने से पहले रियल सिचुएशन का सही अंदाज़ा न लगा पाना इसके फेल होने का मेन रीजन होता है। चौथा है सिंगल फाउंडर का होना। स्टार्टअप में लोग पहली गलती यह करते हैं कि उन्हें लगता है कि मैं अकेले ही सारा काम कर सकता हूँ। उन्हें लगता है कि मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हकीकत यही है कि आपको अपनी कंपनी के लिए को फाउंडर को ढूंढना होगा। आपका ये को फाउंडर आपके बिज़नेस को बढ़ाने में आपकी हेल्प करेगा। इसके साथ साथ आपको अपने ऑफ़िस के लिए सही लोकेशन चूज़ करना चाहिए, क्योंकि लोकेशन किसी भी बिज़नेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपको अपने मार्केट के हिसाब से लोकेशन को चूज़ करना होगा, ताकि आप आसानी से कस्टमर्स को फाइंड कर सकें और आपके कस्टमर्स आप तक पहुँच सकें। इसलिए सही फाउंडर के साथ सही लोकेशन का होना भी बहुत ज़रूरी है।
पांचवा है, अपने कस्टमर की समझ ना होना। ज़्यादातर स्टार्टअप के फेल होने का मेन रीजन यह होता है कि उन्हें लगता है कि वो अपने कस्टमर्स को समझते हैं। एग्ज़ाम्पल के लिए मान लो एक स्टार्टअप कंपनी ने कुछ इनोवेटिव आइडिया की खोज की, उस आइडिया को प्रोडक्ट में बदलने के लिए महीनों तक मेहनत की, प्रोडक्ट आइडिया को डिज़ाइन करने में भी काफ़ी समय खर्च किया। जब यह प्रोडक्ट लॉन्च किया गया तो पता चला कि इस आइडिया के लिए बहुत छोटा या ना के बराबर मार्केट है। इस तरह के स्टार्टअप से वो अपना कीमती समय और पैसा बचा सकते थे। अगर वे अपने गेस की बजाय रियलिटी पर डिसीज़न लेते, किसी भी स्टार्टअप को शुरू करने से पहले कस्टमर की ज़रूरत पर रिसर्च करनी चाहिए। किसी भी आइडिया को प्रोडक्ट में बदलने से पहले अपने कस्टमर से मिलना चाहिए और उनके बीच सर्वे ज़रूर कराना चाहिए। छठा है, टीम में तालमेल अच्छा ना होना। एक पुरानी कहावत है कि जहाँ चार बर्तन रखे होंगे, वहाँ आवाज़ ज़रूर होगी। ठीक वैसे ही जहाँ चार लोग काम करते हैं तो उनमें छोटी मोटी अनबन किसी ना किसी बात पर होती ही रहती है। लेकिन ये कभी कभी छोटी मोटी अनबन एक बड़े झगड़े की वजह बन सकती है, जिसे हम कहते हैं तालमेल बिगड़ गया है। दोस्तों, स्टार्टअप की टीम में तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। अगर कहीं भी इस तालमेल में थोड़ी सी भी दिक्कत आई तो समझ लीजिए आपका स्टार्टअप खतरे में है। इस तालमेल के खतरे में आने की सबसे बड़ी वजह होती है चीज़ों को इंपॉर्टेंस यानी वैल्यू ना देना और सेल्फ डिसिप्लिन यानी खुद पर कंट्रोल ना होना। ये सभी पॉइंट पर्सनल लेवल के लिए नहीं होते, ये सभी आपके स्टार्टअप से जुड़े होते हैं। सातवां रीजन है स्ट्रेटेजी में बड़े गैप होना। यह बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि स्ट्रेटेजी बनाना आसान होता है, लेकिन उसके हिसाब से काम करना उतना ही मुश्किल होता है। स्टार्टअप आइडिया को एक बड़े लेवल पर ले जाने के लिए स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होती है। जब एंटरप्रेन्योर अपने स्टार्टअप आइडिया को मार्केट में बड़े लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए एक स्ट्रेटेजी बनानी होती है। जितने भी एंटरप्रेन्योर स्टार्टअप की टीम में है, उनके प्लान, उनकी सोच और समझ में कहीं कमी नहीं होनी चाहिए। अगर स्ट्रेटेजी प्लान में कहीं थोड़ा सा भी गैप होता है तो ये आपके स्टार्टअप के लिए खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि जब तक सभी टीम मेंबर्स को यह क्लियर नहीं होगा कि हमें आगे क्या करना है, तब तक टीम मेंबर अपना 100 परसेंट नहीं दे सकते। आठवां रीजन है आपका अनहेल्दी रहना। कहा जाता है हेल्थ is wealth. किसी भी कंपनी के फेल होने में उसका बुरा स्वास्थ्य भी जिम्मेदार होता है। अगर आपकी हेल्थ सही नहीं रहेगी तो आप किसी काम को सही से नहीं कर सकते हैं। अस्वस्थ होने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। अपने शरीर के हिसाब से सही डाइट नहीं लेना, शुद्ध हवा की कमी, व्यायाम की कमी और गलत आदत जैसे शराब, सिगरेट पीने से भी आपकी हेल्थ खराब हो सकती है। सावधानी ज़रूरी है, लेकिन हद से ज़्यादा सावधानी आपको नुकसान भी पहुँचा सकती है। इसलिए कभी आपको अपने स्टार्टअप में रिस्क उठाना पड़े तो पीछे ना हटें। आपने एलन मस्क के बारे में सुना ही होगा, वो अपना घर तक गिरवी रखकर अपने स्टार्टअप में लगा दिए थे, लेकिन आजकल वैसा कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आपको थोड़ा बहुत रिस्क उठाना चाहिए। बिना रिस्क के आप सेकंड भी नहीं रह सकते। आप रास्ते पर जा रहे हैं, उसमें भी रिस्क है, कहीं कोई कार एक्सीडेंट ना कर दे। आप पानी पी रहे हैं, उसमें भी रिस्क है, कोई कुछ मिला ना दिया हो तो बिना रिस्क के आप एक पल भी नहीं जी सकते।
एक स्टार्टअप के फेल होने के वैसे तो कई रीजन हो सकते हैं, लेकिन ये आठ रीजन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप इन एट रीजंस को ध्यान में रखकर अपने स्टार्टअप को फेल होने से बचा सकते हैं और अपने बिज़नेस को आगे बढ़ा सकते हैं। एक अच्छे लीडर के पास स्टार्टअप को आगे लेकर जाने के कई ऑप्शन होते हैं। आप इन बातों का ध्यान रख अपने बिज़नेस को सक्सेसफुल बना सकते हैं। एंटरप्रेन्योर्स कई अलग अलग फ़ील्ड से आते हैं और हर बिज़नेस प्रोडक्ट टाइप, जनरेशन और कल्चर में फैले हुए हैं। लेकिन इन सभी एंटरप्रेन्योर्स में जो सिमिलैरिटी है, वो है सक्सेस के लिए जल्दी सीखने की चाहत। ज़िंदगी में सक्सेस तो हर किसी को चाहिए, लेकिन उस सक्सेस को पाने के लिए क्या करना ज़रूरी है, इसका अंदाज़ा किसी को नहीं होता। सक्सेस को पाने के लिए हम पहली क्लास से लेकर पीएचडी तक की पढ़ाई करते हैं, लेकिन कई बार अलग अलग रीजंस के चलते सक्सेस हमारे हाथ नहीं लगती। कई बार सक्सेस होने के लिए बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं और बिज़नेस में लग जाते हैं, लेकिन कई ऐसे बिजनेसमैन भी हुए हैं जिन्होंने अपनी बिना स्कूली पढ़ाई किए अपने बिज़नेस को ऊंचाइयों पर पहुँचाया है। इन्हीं में से एक है रिचर्ड ब्रैंसन, जिन्होंने 16 साल की उम्र में पढ़ाई छोड़कर बिज़नेस की शुरुआत की। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एक मैगजीन से की, जिसके बाद उन्होंने वर्जिन रिकॉर्ड्स की शुरुआत की, जिसके बाद में उन्होंने Virgin Atlantic airline, Virgin Mobile, Virgin train और वर्जिन गैलेक्टिक जैसे बड़ी कंपनियों की शुरुआत की। धीरू भाई अंबानी से लेकर गौतम अडानी, स्टीव जॉब से लेकर बिल गेट्स तक कई सक्सेसफुल करोड़पति और अरबपतियों ने फॉर्मल स्कूली एजुकेशन नहीं ली है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप अपनी पढ़ाई बंद कर दें, बल्कि ज़रूरी यह है कि आप केवल बुक्स के नॉलेज पर ही डिपेंड ना रहें, थोड़ा इनफॉर्मल रूप से भी एजुकेशन लेने की कोशिश कीजिए। लेखक ने एंटरप्रेन्योर्स के लिए इंडियन आईटी इंडस्ट्री के कुछ लेसन के बारे में बताया है, जिनको हर एक एंटरप्रेन्योर्स को सीख कर अपने बिज़नेस में अप्लाई करना चाहिए। पहला लेसन है क्वालिटी। अगर आपको अपने बिज़नेस को एक सक्सेसफुल बिज़नेस बनाना है तो आपको क्वालिटी के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए। कुछ कंपनियाँ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करते समय उसकी क्वालिटी पर ध्यान नहीं देती हैं, जिस वजह से वे कुछ ही समय बाद फ्लॉप हो जाती हैं। अगर अपने बिज़नेस को ग्रेट बनाना है तो आपको कम प्राइस के अंदर अपने प्रोडक्ट की अच्छी क्वालिटी अपने कस्टमर तक पहुंचानी होगी। इसी बात को ध्यान में रखते हुए जापानी कंपनियों ने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पर अपना अधिकार जमा लिया है और हमारा देश भारत सॉफ्टवेयर के फ़ील्ड में लगातार दूसरी कंट्रीज़ से आगे निकलने का प्रयास कर रहा है। आईटी इंडस्ट्री ने 1990 में क्वालिटी मंत्र को अपनाया था, जहाँ एक और सॉफ्टवेयर की क्वालिटी को लेकर कंट्रोवर्सी हो रही थी, वहीं हमारे देश भारत ने कंट्रोवर्सी को ज्वाइन न करके इसके रीजंस का पता लगाना शुरू किया। इंडिया लगातार सॉफ्टवेयर के फ़ील्ड में दूसरे देशों के कंपेयर में आगे बढ़ रहा है, लेकिन जापानी कंपनियाँ लगातार इंडिया को सॉफ्टवेयर की रेस में बीट करती हुई दिखाई दे रही हैं। दूसरा लेसन जो आईटी इंडस्ट्री से हमें सीखने को मिलता है, वो है अबेंडेंस माइंडसेट। दुनिया के जितने भी बड़े बिजनेसमैन हैं, उन सभी का मानना है कि एंटरप्रेन्योर्स को अबेंडेंस माइंडसेट रखना चाहिए, स्कैरिसिटी माइंडसेट नहीं।
क्योंकि जो स्कैर्सिटी माइंडसेट के लोग होते हैं, उनका मानना होता है कि रिसोर्स लिमिटेड हैं और वे जल्दबाजी में आकर कुछ ऐसे डिसीज़न ले लेते हैं जो आगे चलकर उनके बिज़नेस को फेल कर देते हैं। ऐसे माइंडसेट वाले लोग सिर्फ़ अपना ही बेनिफिट देखते हैं। कस्टमर को जो भी प्रोडक्ट या सर्विस बेच रहे हैं, उसकी क्या क्वालिटी है, उस पर ध्यान नहीं देते हैं। वहीं दूसरी ओर अबेंडेंस माइंडसेट वाले लोग सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने बिज़नेस को आगे लेकर जाते हैं। उन्हें पता रहता है कि रिसोर्स अनलिमिटेड हैं और वो बुरे हालात में भी एक अपॉर्चुनिटी को देखकर अपने बिज़नेस के लिए काम करते हैं। तीसरा लेसन है टैक्स का सही समय पर भुगतान करना। आप जितनी भी बड़ी कंपनियों पर नज़र डालेंगे तो आपको उन सभी में एक कॉमन चीज़ नज़र आएगी कि वे लोग अपने टैक्स का सही समय पर भुगतान करते हैं। कुछ बिजनेसमैन ऐसे भी होते हैं जो अपने टैक्स को बचाने के लिए सरकार को धोखा देने की कोशिश करते हैं तो ऐसे लोग लंबे समय तक बिज़नेस में नहीं बने रह सकते। अगर आपको अपने बिज़नेस को सक्सेसफुल बनाना है तो सबसे पहले आपको टैक्स पे करना होगा, चाहे आपके बिज़नेस में कितनी भी मंदी क्यों ना आ जाए। टैक्स पे करने के बाद आपके बिज़नेस में जो भी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़े, उनको सॉल्व करने का प्रयास करना है। चौथा लेसन है कि कंपनी में ओनर और वर्कर्स के लिए सेम रूल होने चाहिए। जब आप अपने बिज़नेस को हिरार्की फ्री कर देंगे तो आपके बिज़नेस के सक्सेस होने के चांस कई गुना बढ़ जाते हैं। यानी कि आपको अपनी कंपनी में ऑनर और वर्कर्स के लिए सेम रूल अप्लाई करने होंगे। आपके वर्कर्स को ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं होना चाहिए कि हम किसी दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। जहाँ पर एक ओनर की गाड़ी पार्क होती है, वहीं पर एक कस्टमर और एक वर्कर्स की गाड़ी भी पार्क होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ऑनर के लिए एक अलग टॉयलेट हो और वहाँ के वर्कर्स और आने वाले कस्टमर्स के लिए अलग। जब आप अपनी कंपनी में इस तरीके के रूल अप्लाई करेंगे तो आपके वर्कर्स में एक अलग ही मोटिवेशन आएगा। उन्हें कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि वो किसी दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। और अगर आप उनके साथ मिलकर के अपने बिज़नेस को ग्रो करने के आइडिया के बारे में डिस्कस करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने बिज़नेस को काफ़ी हद तक सक्सेस की राह पर ले जा पाएँगे। छठे लेसन में हमें जो आईटी इंडस्ट्री से सीखने को मिलता है, वो है मिथ्स, यानी बिज़नेस को लेकर लोगों के गलत सोच। कुछ लोगों ने यह अफवाह फैलाई हुई है कि किसी भी सक्सेसफुल बिज़नेस के लिए आपको एक ग्रेट आइडिया की ज़रूरत होती है। ऐसा आपने बहुत सारे सेमिनार में या लोगों के मुँह से सुना होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। लोगों की दूसरी मिथ यह है कि हमें एक पावरफुल कंपनी बनाने के लिए कैस्मेटिक लीडर की ज़रूरत होती है। तीसरी मिथ यह है कि एक विजनरी कंपनी बनाने के लिए हमारा फोकस पैसे कमाने पर होना चाहिए। चौथा मिथ यह है कि विजनरी कंपनियाँ तभी आगे बढ़ सकती हैं जब वो अपने कॉम्पिटिटर को बीट करना सीख जाएँ। आपको अपने बिज़नेस को तेज़ी से बढ़ाने के लिए एक रॉकस्टार सीईओ की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सारी बातें जो हैं, बस एक मिथ हैं। लेखक कहते हैं कि ये पाँचों मिथ्स गलत हैं। आपके बिज़नेस में लॉन्ग टर्म के लिए सक्सेस को डिफाइन नहीं कर सकते। जो भी विजनरी कंपनियाँ होती हैं, वो अपना फोकस किसी भी प्रोडक्ट पर नहीं करते हैं और ना ही किसी लीडर पर करते हैं, बल्कि वो अपना पूरा फोकस अपने ऑर्गेनाइजेशन के फंडामेंटल्स पर करते हैं। सातवां लेसन जो आईटी इंडस्ट्री से एंटरप्रेन्योर को सीखने को मिलता है, वो है big hairy audacious goal B H A G. America की बोइंग कंपनी पहले केवल जेट एयरक्राफ्ट बनाती थी, उस समय वो सक्सेसफुल भी थी, लेकिन उन्होंने मार्केट को समझते हुए big hairy audacious goal set किया। उनका गोल यह था कि वे अब कमर्शियल एयरक्राफ्ट भी बनाएँगे और वे एक न्यू मार्केट में इंटर करेंगे। उनका ये गोल काफ़ी रिस्की था और कई लोगों के हिसाब से ये इंपॉसिबल भी था। इसी वजह से उनके सबसे बड़े कॉम्पिटिटर डगलस एयरक्राफ्ट ने उनको अवॉइड किया।
बोइंग कंपनी ने भी रिस्क लिया और एट द एंड इसमें बहुत बड़ी सक्सेस भी हासिल की और डगलस एयरक्राफ्ट बहुत पीछे रह गए। इसलिए ज़रूरी है कि आप भी बीएचएजी के प्रोसेस को अपनाएँ। उनमें फाइव क्वालिटी हो मतलब वो क्लियर होने चाहिए कंपेलिंग हो, जिसमें आप हंड्रेड परसेंट कमिटेड हो। आपने जो गोल्स बनाए हैं, आपको उन्हें अचीव करने की हमेशा कोशिश करनी चाहिए। एग्ज़ाम्पल के लिए 1961 में अमेरिका के कैनेडी ने अपने बिज़नेस के लिए बीएचएजी गोल्स को सेट किया था। एक इंसान को चाँद पर भेजने का, उसे सही सलामत अर्थ पर वापस लाने का। गोल में वो फाइव की फाइव क्वालिटी मौजूद थी, जो कुछ लोगों को स्टूपिड लगी। जब ये गोल पूरा हुआ तो इसने अमेरिका पर पॉजिटिव इंपैक्ट डाला। इसकी वजह से अमेरिका का नाम दुनिया भर में मशहूर हो गया। आठवां लेसन आईटी इंडस्ट्री से हमें यह मिलता है कि आईटी इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग चांदी के चम्मच में पैदा नहीं हुए थे। यानी उन्होंने इस बिज़नेस को इतना बड़ा बनाने के लिए कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाया। जितना समय एक बिज़नेस को ग्रो करने में लगता है, उतना समय आईटी इंडस्ट्री में उन लोगों ने दिया और एक दूसरे बिज़नेस की तरह ही उन्हें भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। सभी लीडर्स ने डेडिकेटेड होकर अपना काम किया, जिससे दो चीज़ें सीखने को मिलती हैं। पहली तो ये कि आईटी इंडस्ट्री इंडिया का एक ब्रांड बन गई और दूसरी ये कि इसने बिना किसी रूल्स को ब्रेक किए आईटी इंडस्ट्री को आगे ले जाने का काम किया। इससे हर एक एंटरप्रेन्योर को यह सीखने को मिलता है कि हमें बिज़नेस को ग्रो करने में चाहे कितना भी समय क्यों ना लगे, लेकिन हमें कभी भी हार मानकर गिव अप नहीं करना चाहिए। नवा लेसन आईटी इंडस्ट्री के बारे में यह बताता है कि कीप लर्निंग यानी हमेशा सीखते रहें। दुनिया भर में जितने भी सक्सेसफुल और महान इंसान हैं, वे कभी हार नहीं मानते। या तो उन्होंने जो गोल सेट कर रखा है, उसको पूरा करते हैं, या फिर वे वे अपने फेलियर से कुछ न कुछ ज़रूर सीख लेते हैं। वे लोग कभी भी बहाना नहीं बनाते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता और मैं फेल हो गया। इसकी बजाय वे ये डिसीज़न लेते हैं कि इस काम को कैसे किया जाए जो उन्हें सक्सेस दिला सके। दुनिया में कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है। आप जितने भी बिजनेसमैन को देखेंगे, सभी अपनी लाइफ में सीखते रहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जितना ज़्यादा वो सीखेंगे, उतना ही वो अपने बिज़नेस को आगे ले जाएँगे। अगर आपने कोई बिज़नेस स्टार्ट किया और आपने उस बिज़नेस के बारे में अच्छे से सीख लिया है तो आपको ऐसा नहीं करना है कि आप आगे कुछ सीखना ही बंद कर दें। क्योंकि नॉर्मली देखा गया है कि जब लोग किसी चीज़ के बारे में सीख लेते हैं, फिर उसमें उनका इंटरेस्ट कम होने लगता है। आपको अपने सीखने का दायरा लिमिटेड नहीं रखना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप सीखेंगे, उतना ही आपका उस फ़ील्ड में एक्सपीरियंस बढ़ता रहेगा और आने वाले कुछ सालों में आप एक ऐसा बिज़नेस बिल्ड कर पाएँगे जिसमें कोई भी कॉम्पिटिटर आपके सामने खड़ा होने की हिम्मत नहीं कर पाएगा। कुकू एफएम पर आप सुन रहे थे पुस्तक हाई Performance Entrepreneur. इसे आप तक पहुँचा रहा था मैं आरजे अनवारुल हसन। नमस्कार।